कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए CGPSC e-pathshala classes को और करें अपने CGPSC and Vyapam का सपना साकार। Download the app now.
Hello student, मैं निखिल कुमार एक बार फिर आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल CGPSC e-pathshala में। CGPSC e-pathshala में आज हमारा टॉपिक है छत्तीसगढ़ करेंट अफेयर वार्षिकी 2022 Part 2। लास्ट क्लास में हमने इसका Part 1 कवर किया था, जिसमें हमने जुलाई से लेकर के दिसंबर 2022 तक के करंट अफेयर के क्वेश्चन को प्रैक्टिस किया था। आज के इस क्लास में यानी कि छत्तीसगढ़ करेंट अफेयर वार्षिकी Part 2 में हम जनवरी से लेकर के जून 2022 तक के करंट अफेयर के क्वेश्चन को प्रैक्टिस करेंगे। जिन्होंने Part 1 नहीं देखा है वो सबसे पहले जाकर के Part 1 के क्वेश्चन को प्रैक्टिस कीजिए। लास्ट 6 मंथ का करंट अफेयर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है, तो सबसे पहले जाकर के उसे कवर कीजिएगा। देखिए, CGPSC e-pathshala के करंट अफेयर का मैगजीन छत्तीसगढ़ करेंट अफेयर 2023 मार्केट में अवेलेबल हो चुका है, जो कि आपको इन शहरों के बुक डिपो में आपको ये बुक मिल जाएगा। आप इन बुक डिपो में जाकर के इस बुक को ले सकते हैं। साथ ही साथ आप CG Books Kart mobile app को भी डाउनलोड कर लीजिए। इस CG Books Kart mobile app में जाकर के आप हमारे CGPSC e-pathshala के करंट अफेयर के मैगजीन को ऑनलाइन ऑर्डर करके घरों में फ्री होम डिलीवरी के माध्यम से मंगा सकते हैं। देखिए, CG Books Kart mobile app में केवल हमारे CGPSC e-pathshala का ही नहीं, छत्तीसगढ़ के जितने भी फेमस पब्लिकेशन है, जितने भी कोचिंग इंस्टीट्यूट है, उन सभी पब्लिकेशन और कोचिंग इंस्टीट्यूट के बुक आपको CG Books Kart mobile app में देखने के लिए मिलेंगे। उन बुक्स को आप ऑनलाइन ऑर्डर करके घरों में कुरियर के माध्यम से फ्री होम डिलीवर मंगा सकते हैं, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, लास्ट क्लास में जो हमारा छत्तीसगढ़ करेंट अफेयर का जो क्वेश्चन का जो प्रैक्टिस सेट आया था, जो Part 1 आया था, मैंने एक चीज ऑब्जर्व किया, आप में से एक ही टाइम पे बहुत से स्टूडेंट ऑनलाइन वीडियो को देख रहे थे। लगभग 300 350 बच्चे एक ही टाइम पे लाइव क्लास को देख रहे थे, लेकिन केवल गिने चुने 20-25 बच्चे ही जो है आंसर कर रहे थे, ठीक है। देखिए, अगर आप क्लास को लाइव देख रहे हैं और लेक्चर को अटेंड कर रहे हैं तो जो भी क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है तो उस क्वेश्चन का आंसर देते हुए चलिए। यहां पे क्वेश्चन लिखा हुआ, क्वेश्चन का नंबर है फर्स्ट का डी, सेकंड का बी, क्वेश्चन नंबर 51 का सी, क्वेश्चन नंबर 68 का डी। तो जो भी आपके सामने क्वेश्चन आ रहा है ना, तो उसका आंसर देते हुए चलिए। हो सकता है कि किसी क्वेश्चन को आप यहां पर गलत करेंगे, यहां गलती करेंगे तो एग्जाम में गलती करने से बचेंगे। ये अब बैठ करके सुनने का समय गया, अब क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने का समय आ गया है, एग्जाम पास में आ गया है, ठीक है। तो बैठे रह करके थ्योरी समझने का समय नहीं है, अब अटेम्प्ट करने का समय। थ्योरी देखना है तो जनवरी से लेकर के जून 2022 तक के हर महीने का करंट अफेयर का वीडियो अवेलेबल है, थ्योरी वहां जाकर के देखिए। अगर लाइव लेक्चर देख रहे हैं, यहां पर अगर देख रहे हैं तो चैट सेक्शन में जाकर के, लाइव चैट सेक्शन में जाकर के हर एक क्वेश्चन का आंसर दीजिए, तभी वो आपके लिए फायदेमंद है, ठीक है।
और देखिए इतना लंबा आप लोगों के लेक्चर बनाया जा रहा है, इतना मेहनत किया जा रहा है, तो सबसे पहले समय निकाल करके वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और जिन्होंने वीडियो को सब्सक्राइब नहीं किया है वो वीडियो को सब्सक्राइब भी कीजिए, ठीक है। इतना मेहनत कर रहे हैं तो थोड़ा समय निकाल करके वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, ठीक है। चलिए देखिए यहां पे मैं थोड़ा सा क्वेश्चन, क्वेश्चन को फटाफट बताऊंगा। जैसे ही आपके सामने स्लाइड में कोई क्वेश्चन आएगा फटाक से आप चैट सेक्शन में उस क्वेश्चन का नंबर लिख करके उसका आंसर लिख दीजिएगा, क्योंकि यहां पर किसी भी चीज का ज्यादा डिटेलिंग मैं नहीं करूंगा, ठीक है, और ज्यादा समय नहीं दूंगा क्योंकि लेक्चर्स काफी लंबे बनते हैं। देखिए हाल ही में प्रदेश के किस स्थान पर 1700 साल पुरानी भगवान नरसिंह की भगवान नरसिंह की योग मुद्रा प्रतिमा प्राप्त हुई है? Option A Arang Raipur, option B Dipadih Balrampur, option C Maheshpur Surguja, option D Pithampur Janjgir Champa. ठीक है, देखिए ये जो प्रतिमा है ये किसकी प्रतिमा है? भगवान नरसिंह की योग मुद्रा प्रतिमा है जो कि लाल बलुआ पत्थर से निर्मित है। ठीक है, लाल बलुआ पत्थर से निर्मित प्रतिमा है। ये जो प्रतिमा है ये अपने आप में विशिष्ट है। क्यों? क्योंकि जैसे ही भगवान नरसिंह का नाम आता है तो आपके माइंड में एक इमेज बनता होगा भगवान नरसिंह, जिनका सिर किस प्रकार का है? सिंह का आपका सिर है, शेर का सिंह है, ठीक है, जो कि हिरण्यकश्यप का पेट चीरते हुए दिखाया गया, क्रोधित अवस्था में दिखाया गया है। लेकिन हमारे जो आपके छत्तीसगढ़ में भगवान नरसिंह की जो प्रतिमा प्राप्त हुई है ये शांत अवस्था में बैठा हुआ है। ठीक है, भगवान नरसिंह का अगर इमेज इमेजिन करेंगे तो कैसा उनका आपका चित्र आपके दिमाग में बनेगा? उनका क्रोधित अवस्था में हिरण्यकश्यप का पेट चीरता हुआ बनेगा, ठीक है, उनका इमेज। लेकिन यहां पर जो प्रतिमा प्राप्त हुई है वो एकदम शांत मुद्रा में बैठे हुए है, बैठी हुई अवस्था में, युग मुद्रा में बैठी हुई अवस्था में इनकी प्रतिमा प्राप्त हुई है। और यहां पर जो है आपके चौथी से पांचवी सदी के आसपास के गुप्तकालीन यहां पे मृदभांड भी प्राप्त हुए हैं। ठीक है, गुप्त काल के मृदभांड यानी कि मिट्टी के बने हुए बर्तन भी प्राप्त हुए। तो किस स्थान से प्राप्त हुआ है? देखिए option A Arang Raipur, option B Dipadih Balrampur, option C Maheshpur Surguja, option D Pithampur Janjgir Champa. तो यह प्राप्त हुआ है आपके आरंग से। ठीक है, देखिए इसका डिटेलिंग देख लेते हैं। ये भगवान नरसिंह की जो प्रतिमा है योग मुद्रा प्रतिमा है जो कि आरंग रायपुर के कुम्हारी गांव तालाब से प्राप्त हुआ है। ये सारा डिटेलिंग हम पहले भी देख चुके हैं। ठीक है, पिछले साल के करंट अफेयर के थ्योरी पोर्शन को उठाकर देख लीजिएगा। ये जो प्रतिमा ये चौथी से पांचवी सदी के आसपास की 1700 साल पुरानी बनाई जा, बताई जा रही है, जो कि आपके लाल बलुआ पत्थर से निर्मित ये प्रतिमा है। इस प्रतिमा का आकार अठारह साढ़े बारह दो सेंटीमीटर इसका पूरा डायमेंशन है। इसमें गुप्तकालीन जो है आपके मिट्टी के बर्तन भी प्राप्त हुए हैं, जो हमने यहां पे देखा। ये ये जो आपके मिट्टी के बर्तन है ये गुप्तकालीन मिट्टी के बर्तन भी इस प्रतिमा के साथ प्राप्त हुई है। ठीक है, देखिए ये प्रतिमा जो है अभी वर्तमान में महंत घासीदास संग्रहालय रायपुर में इसे सुरक्षित रखा गया है, संरक्षित रखा गया है। ये प्रतिमा अपने आप में विशिष्ट है क्योंकि शांत मुद्रा में बैठे हुए भगवान नरसिंह की प्रतिमा है। भगवान नरसिंह हमेशा क्रोधित अवस्था में होते हैं, हिरण्यकश्यप का पेट चीरता हुआ उनका मूर्ति अधिकांश स्थान में प्राप्त हुआ है, लेकिन ऐसे योगासन मुद्रा में बैठी हुई प्रतिमा बहुत ही कम स्थान में देखने के लिए मिलता है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है विश्व का सबसे बड़ा आदिवासी मेले का आयोजन मेडारम में हुआ। सबसे बड़ी चीज ध्यान दीजिएगा, क्या बोला जा रहा है? विश्व का केवल हमारे छत्तीसगढ़ का नहीं, केवल दे, देश का नहीं, विश्व का बताया जा रहा है। विश्व का सबसे बड़ा आदिवासी मेले का आयोजन मेडारम में हुआ। ये मेडारम किस राज्य में स्थित है? Option A Chhattisgarh, option B Telangana, option C Andhra Pradesh, option D Odisha. देखिए जो मेडारम में जो आपका जो आयोजन हुआ, ये मेडारम किस स्थान पर है, किस राज्य में पूछा जा रहा है। देखिए ये जो आपका आदिवासी मेले का जो आयोजन हुआ, ये हुआ आपके तेलंगाना में, ठीक है। कहां पर हुआ? तेलंगाना में। विश्व का सबसे बड़ा आदिवासी मेला कहा जाता है इसे। ये जो आपका मेले का आयोजन मुख्यतः कोई, ठीक है, या कोया, कोया आदिवासी समूह के द्वारा जो है इस मेले का आयोजन किया जाता है। देखिए ये जो है आपके तेलंगाना छत्तीसगढ़ की सीमा से लगा हुआ है। छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, इन इन चार पांच राज्यों के जो आपके सीमावर्ती राज्यों के सभी के सभी आदिवासी, देखिए कोया आदिवासियों का ये मुख्य आपका आ, मेला है, लेकिन आज के डेट में सभी आदिवासी समूह जो है इस मेले में शामिल होते हैं, ठीक। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। देखिए इस मेले का जो अन्य नाम है, इसे समक्का और सरलम्मा, समक्का सरलम्मा मेले के नाम से भी जाना जाता है। एक देवी है यहाँ पे, जो आपका ये जो प्रतिमा दिख रहा है ये आपका देव स्थान है, ठीक है, देव स्थान है जो कि आपका समक्का सरलम्मा देवी का स्थान है। तो इस मेले को जो है आपका समक्का सरलम्मा मेले के नाम से भी जाना जाता है। ध्यान दीजिएगा, ये जो मेला है, ये जो मेला है, इस मेले को देखिए समक्का सरलम्मा या सरक्का जात्रा, सरक्का जात्रा के नाम से भी इसे जाना जाता है। ये मेले का आयोजन दो साल में एक बार होता है, हर साल नहीं, दो साल में एक बार आयोजित होता है। और माघ पूर्णिमा के दिन, हर साल जो है माघ पूर्णिमा के दिन ये आपके मेले का आयोजन होता है, ठीक है। जब हमारे प्रदेश में आपके राज्य में जब मेला भरता है माघ पूर्णिमा के दिन, उस समय जो है आपके तेलंगाना में दो साल में एक बार इस मेले का आयोजन होता है। देखिए मेडारम ग्राम मुलुगु जिला जो कि वारंगल तेलंगाना में स्थित है। कोया आदिवासियों के द्वारा इस मेले का आयोजन किया जाता है, ठीक है। छत्तीसगढ़ की तेलंगाना तेलंगाना से लगी हुई सीमा के जिले, जो भी जिले जैसे कि सुकमा जिला हो गया, बीजापुर जिला हो गया, बस्तर, ये सभी के सभी की जो आपके आदिवासी है वो आपके इस मेले में शामिल होते हैं, ठीक है। देखिए छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश के कोया आदिवासी, ये जो है विश्व का सबसे बड़ा आपका जनजाति उत्सव है। दक्षिण भारत का इसे कुंभ भी कहा जाता है, इसे जो है दक्षिण भारत का कुंभ की संज्ञा दी गई है। इसमें जो है देवी को बेल्लम यानी कि गुड़ सोने के रूप में चढ़ाया जाता है, ठीक। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपको सुमेलित कीजिए। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा लास्ट ईयर यानी कि 2022 में पांच नए जिलों का गठन किया गया और क्रमानुसार किया गया, उनतीसवां जिला, तीसवां जिला, इकतीसवां, बत्तीसवां, तैंतीसवां। तो ऐसा क्वेश्चन पूछ सकता है, एक साइड जो है आपके जिलों का क्रमांक दे देगा और दूसरे साइड जो है जिलों के नाम देगा, ठीक है। इसे सुमेलित कीजिए बोल रहा है। देखिए उनतीसवां जिला, हमारे प्रदेश का जो उनतीसवां जिला है वो कौन सा है? हमारे प्रदेश का उनतीसवां जिला है आपके मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी, ठीक है। जबकि हमारे प्रदेश का तीसवां जिला है आपका सारंगढ़ बिलाईगढ़। कौन सा है? सारंगढ़ बिलाईगढ़। इकतीसवां जिला, इकतीसवां जिला है आपका खैरागढ़ छुई खदान गंडई, ठीक है। इकतीसवां जिला कौन सा है? खैरागढ़ छुई खदान गंडई। जबकि बत्तीसवां जिला कौन सा है? बत्तीसवां जिला है आपका मनेन्द्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर, ठीक है। देखिए उनतीसवां जिला मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी, मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी का जो आपका जो सृजन है, इसका जो गठन है, ये दो सितंबर, 2 सितंबर 2022 को ये अस्तित्व में आया, ठीक है। नोटिफिकेशन पहले आया था, लेकिन इस, इस डेट में जो है मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा उद्घाटन किया गया औपचारिक तौर पर, ठीक है। जबकि जो तीसवां जिला है सारंगढ़ बिलाईगढ़, इसका जो उद्घाटन है ये तीन सितंबर, 3 सितंबर 2022 को किया गया। डेट भी याद रखिएगा, डेट इंपॉर्टेंट है, किस डेट में अस्तित्व में आया, और सीक्वेंस भी याद रखिएगा, ठीक है। जबकि इकतीसवां जिला है आपका खैरागढ़ छुई खदान गंडई, खैरागढ़ छुई खदान गंडई जो है ये आपका, ये भी तीन सितंबर, 3 सितंबर 2022 को अस्तित्व में आया, ठीक है। 3 सितंबर 2022 को अस्तित्व में आया। जबकि जो बत्तीसवां जिला है मनेन्द्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर, ये आपका 9 सितंबर, ठीक है, 9 सितंबर 2022 को यह अस्तित्व में आया, ठीक। तो कौन से डेट को कौन से जिले का गठन हो रहा है और किस सीक्वेंस में है उसे याद रखिएगा। हमारे प्रदेश का 28वां जिला कौन सा है? गोरेला पेंड्रा मरवाही। प्रदेश का 29वां जिला मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी, जो कि राजनांदगांव जिले से पृथक होकर के बना है। तीसवां जिला सारंगढ़ बिलाईगढ़, जो कि रायगढ़ और बलौदाबाजार से पृथक होकर बना है। इकतीसवां जिला खैरागढ़ छुईखदान गंडई, जो कि राजनांदगांव से पृथक होकर के बना है। बत्तीसवां जिला मनेन्द्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर, जो कि कोरिया जिले से पृथक होकर के अस्तित्व में आया है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन क्या होगा? ये इसका ऑप्शन होगा आपका तीन दो एक, तीन दो एक चार, ठीक है, तीन दो एक चार इसका आंसर, ठीक। नेक्स्ट देखिए, ये अभी हमारे प्रदेश का वर्तमान का ऑफिशियल मैप है जो कि गवर्नमेंट के द्वारा लाया गया है, ठीक है। देखिए हमारे यहां पर है आपके मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी, जो कि हमारे प्रदेश, जो कि हमारे प्रदेश का जो है ये उनतीसवां जिला है, ठीक है, उनतीसवां जिला। उसके बाद जो है आपका सारंगढ़ बिलाईगढ़, ये हमारे प्रदेश का तीसवां जिला है। खैरागढ़ छुईखदान गंडई, जो कि हमारे प्रदेश का इकतीसवां जिला है। ये है आपका मनेन्द्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर, जो कि हमारे प्रदेश का बत्तीसवां जिला है। ये है सक्ती, जो कि हमारे प्रदेश का तैंतीसवां जिला है। ये पांच जिले बने हैं, ठीक है। ये है आपके गोरेला पेंड्रा मरवाही, जो कि अट्ठाईसवां जिला बना था, ठीक है। तो ये इसको थोड़ा याद रखिएगा, कौन से जिले की सीमा किसके साथ सीमा साझा कर रही है, किसके साथ किसके साथ सीमा साझा नहीं कर रही है, ये सबको जो है इस मैप से अच्छे से प्रिपेयर कीजिएगा। लेटेस्ट करंट अफेयर का टॉपिक है, इससे क्वेश्चन बनने की संभावना ज्यादा है, ठीक। देखिए नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे, ठीक है, नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे जिसको हिंदी में लिख के आ सकता है राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सूचकांक के आंकड़ों के अनुसार वर्ष 2019-21 में छत्तीसगढ़ में शिशु मृत्यु दर कितनी थी? देखिए ऑप्शन ए है बत्तीस दशमलव चार प्रति हजार। शिशु मृत्यु दर क्या होता है? प्रति हजार जीवित जन्म शिशुओं में से मृत शिशुओं की संख्या, यह शिशु मृत्यु दर कहलाता है। तो 19-21 के लिए national family health survey report के अनुसार 19-21 के लिए छत्तीसगढ़ में शिशु मृत्यु दर कितनी अनुमानित है? बत्तीस दशमलव चार, बयालीस दशमलव एक प्रति हजार, चौवालीस दशमलव तीन प्रति हजार और ऑप्शन डी है आपका पचास दशमलव चार प्रति हजार। फटाक से आंसर बताइएगा। देखिए ये जो आपका national family health survey report है ना, ये काफी इंपॉर्टेंट है। पिछले साल जो है बहुत से एग्जाम में इससे क्वेश्चन आया था, ठीक है, बहुत से एग्जाम में इससे क्वेश्चन आया था। और देखिए एक चीज ध्यान रखिएगा, नेशनल फैमिली हेल्थ रिपोर्ट फाइव ये पांचवें नंबर का है, कई बार चार करके पूछ देगा, पांच करके पूछेगा, तो देख के करना ये कौन सा पूछ रहा है, कौन से वर्ष का पूछ रहा है, उन्नीस इक्कीस का पूछ रहा है कि किसी दूसरे वर्ष का पूछ रहा है। तो देखिए शिशु मृत्यु दर हमारे छत्तीसगढ़ का national family health survey report के अनुसार है आपका चौवालीस दशमलव तीन प्रति हजार। कितना है? चौवालीस दशमलव तीन प्रति हजार। देखिए ये जो है आपके हमारे इकोनॉमिक सर्वे के भी बुक में है और छत्तीसगढ़ करंट अफेयर की बुक में है। ये पूरा का पूरा डाटा जो इसमें दिया हुआ है ना, ये काफी इंपॉर्टेंट है। देखिए लास्ट ईयर जो आपको 2022 में जो एग्जाम हुए उसमें छत्तीसगढ़ का कुल प्रजनन दर कितना था पूछा था। देखिए छत्तीसगढ़ का कुल प्रजनन दर आपको ये वाला ये वाला टेबल याद रखना है, ये ग्रामीण और शहरी नहीं करेंगे तो भी चलेगा। सबसे पहले इस टेबल को याद रखिएगा, ये उससे पहले देखिए national family health survey report five है, ये इससे पहले फोर आया था, ठीक है, हमको फाइव वाला करना है। छत्तीसगढ़ का प्रजनन दर कितना है? 1.8। छत्तीसगढ़ का नवजात मृत्यु दर कितना है? 32.4। शिशु मृत्यु दर कितना है? 44.3। पांच साल से नीचे के बच्चों का मृत्यु दर कितना है? 50.4, पचास दशमलव चार। संस्थागत प्रसव यानी कि ऐसी महिलाएं जो कि घरों में प्रसव ना करा के, यानी कि घरों में बच्चों को जन्म ना देकर के अस्पतालों में जाकर के बच्चों को जन्म देती है, वो कहलाता है संस्थागत प्रसव, वो है 85.7 परसेंट। ठीक है, केवल शासकीय अस्पतालों में प्रसव 70 परसेंट। ये देखिए ये इंपॉर्टेंट है। छत्तीसगढ़ में कुपोषण, छत्तीसगढ़ में कुपोषण का परसेंटेज कितना है national family health survey report के अनुसार 31.3। जबकि वजन त्योहार 2022 लास्ट लेक्चर में हमने किया था, वजन त्योहार के आधार पर छत्तीसगढ़ में आपके कुपोषण का दर कितना है? 17.76 परसेंट, सत्रह दशमलव सात छह प्रतिशत, जबकि national family health survey report के आधार पर 31.3 यानी कि इकतीस दशमलव तीन प्रतिशत। एनीमिया यानी कि महिलाओं में जो खून की कमी है वो कितना है आपका 60.8 परसेंट। तो ये टेबल को थोड़ा अच्छे से कीजिएगा, इससे क्वेश्चन बन सकता है। ठीक, नेक्स्ट देखिए, मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने गौठानों के उत्पाद का एकीकृत ब्रांड नेम लॉन्च किया। ठीक है, देखिए छत्तीसगढ़ में जो है गौठानों का जो गौठाने में जो आपके उत्पाद बनते हैं, जैसे अगरबत्ती हो गए, गुलाल हो गए, ठीक है, जितने प्रोडक्ट बनते हैं उस प्रोडक्ट को क्या नाम दिया गया है, ध्यान दीजिएगा। Option A Bhuiyan, option B Gaudhan, option C Earth, option D है आपका छत्तीसगढ़ हर्बल। ठीक है, ध्यान समझना, यहां पर क्या बोल रहा है, यहां पर बोल रहा है आपके गौठान उत्पाद, ठीक है, गौठान उत्पाद। मैक्सिमम स्टूडेंट गलती क्या करेंगे, छत्तीसगढ़ हर्बल्स। छत्तीसगढ़ हर्बल्स जो आपका ब्रांड है, ये छत्तीसगढ़ के वनोपज से बनने वाले जो प्रोडक्ट है, ठीक है, वनोपज का जो प्रसंस्करण करने के बाद, प्रोसेसिंग यूनिट से निकलने के बाद जो प्रोडक्ट जो बिकेगा वो छत्तीसगढ़ हर्बल्स के नाम से बिकता है। यहां पर बात हो रही है गौठानों की। गौठान का क्या है, अर्थ नाम से। क्या नाम से है, अर्थ, A R T H, अर्थ नाम से है, ठीक है, महिलाओं के द्वारा संचालित है। देखिए ये है आपका इस ब्रांड का लोगो। अगर आप देखेंगे तो यहां पे आपको महिला का भी अंकन देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि गौठानों में जो प्रोडक्ट बन रहे हैं वो महिलाओं के द्वारा बनाए जा रहे हैं, ठीक है। तो छत्तीसगढ़ में गौठानों से जो प्रोडक्ट बन के निकल रहा है उसको ब्रांडिंग किस नाम से है, अर्थ नाम से है। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। सबसे पहला कथन, सक्ती प्रदेश का तैंतीसवां नवगठित जिला है। सक्ती जिला का गठन 11 सितंबर 2022 को हुआ। सक्ती जिला की सीमा प्रदेश के पांच जिलों के साथ सीमा साझा करती है। सक्ती जिला प्रदेश, सक्ती जिला प्रदेश में सातवाहन कालीन साक्ष्यों का प्रमुख केंद्र है, ठीक है। सही उत्तर चुनिए बोल रहा है। सभी कथन को ध्यान से पढ़िए और ध्यान समझिए। देखिए, हमारे प्रदेश का उनतीसवां जिला कौन सा था? मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी। तीसवां जिला सारंगढ़ बिलाईगढ़, इकतीसवां जिला खैरागढ़ छुईखदान गंडई, बत्तीसवां जिला आपका मनेन्द्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर और तैंतीसवां जिला है आपका सक्ती। तो यह वाला कथन सही होगा। सक्ती जिले का गठन 11 सितंबर 2022 को हुआ, ठीक है। यह कथन थोड़ा ध्यान दीजिएगा, सक्ती जिले का गठन 11 सितंबर 2022 को नहीं, इसका गठन जो है ये आपके 9 सितंबर 2022 को हुआ, ठीक है। जब प्रदेश का जब बत्तीसवें जिले का गठन हुआ आपका मनेन्द्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर का, उसके साथ साथ आपके सक्ती जिले का भी गठन हुआ था। तो यह कथन आपका गलत है। सक्ती जिले की सीमा प्रदेश के कुल पांच जिलों के साथ सीमा साझा करती है, यह भी गलत होगा, ठीक है। पांच नहीं, चार के साथ सीमा साझा करती है। सक्ती जिला, सक्ती जिला जो है देखिए, अगर आप यहां पे आपको मैप से दिखाता हूं, ठीक, यहां पे समझने में आपको आसानी होगा। देखिए अगर यहां पे आप देखेंगे सक्ती जिला, सक्ती जिले के उत्तर में मौजूद है आपका कोरबा, दक्षिण में मौजूद है सारंगढ़ बिलाईगढ़, उत्तर में मौजूद है आपके पूरब में मौजूद है आपका रायगढ़ और पश्चिम में मौजूद है आपका जांजगीर चांपा। उत्तर में कोरबा, दक्षिण में सारंगढ़ बिलाईगढ़, पूर्व में आपका रायगढ़ और पश्चिम में आपका जांजगीर चांपा। टोटल चार जिलों के साथ सीमा साझा कर रहा है। ऐसा ही आपका मनेन्द्रगढ़ से क्वेश्चन बन सकता है, ऐसा ही आपका खैरागढ़ से बन सकता है, ऐसा ही मोहिला मानपुर अंबागढ़ चौकी से बन सकता है और ऐसा ही सारंगढ़ बिलाईगढ़ से बन सकता है। तो सीमा पर ध्यान दीजिएगा कि जो नवगठित जिले की जो सीमा है वो किसके साथ सीमा साझा कर रही है, ठीक है। तो ध्यान दीजिए, यहां पर जो है पांच जिला बोल रहा है, लेकिन ये पांच नहीं होगा, कितना होगा, चार जिला, ठीक। सक्ती जिला प्रदेश में सातवाहन कालीन साक्ष्यों का प्रमुख केंद्र था, यह कथन सही है, आगे देखेंगे, ठीक है। तो इसमें से कौन सा ऑप्शन होगा, इसमें से ऑप्शन होगा अ और द बस।
ठीक, देखिए ये है आपका सक्ती जिला। सक्ती जिले के उत्तर में कोरबा, दक्षिण में सारंगढ़ बिलाईगढ़, आपके पूर्व में रायगढ़ और पश्चिम में जांजगीर चांपा। ये सभी के सभी जो है आपके जो नया करंट अफेयर का मैगजीन है उसमें पूरा डिटेल बताया गया है। ठीक है, ये भी मैप, मैप आपको करंट अफेयर के मैगजीन में देखने के लिए मिलेगा और ये भी मैप अभी जो लेटेस्ट जो आपके करंट अफेयर का मैगजीन आया है उसमें पूरा डिटेलिंग बताया गया है। ये मैप वहीं से लिया गया है। देखिए इसमें मैं पूरा डिटेल नहीं बताऊंगा, बस आपको बताऊंगा कि ये सातवाहन कालीन साक्ष्य कैसे कैसे। यहां पे जो है आपकी जो गुंजी है, गुंजी जहां पे सातवाहन कालीन शासक वरदत्त श्री का शिलालेख मिला है, जिसे बताया गया है कि उसने एक हजार गायों का दान दिया था। ठीक है, बालपुर जहां पर राजा अपिलक के सिक्के प्राप्त हुए हैं। ठीक है, बालपुर में जो है आपके राजा अपिलक के सिक्के प्राप्त हुए। गुंजी में आपका शिला, गुंजी में आपका शिलालेख प्राप्त हुआ है। यहां पर मौजूद है आपके किरारी गांव, किरारी गांव जहां पे आपके हीराबंद तालाब से सातवाहन कालीन एक काष्ठ स्तंभ प्राप्त हुआ है, जहां पे उनके अठारह विभागों के पद और पदाधिकारियों के नाम का उल्लेख मिलता है। तो ये जो है पूरे के पूरे सातवाहन कालीन साक्ष्य आपके इसी स्थान से मिले हैं। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट है, सातवाहन कालीन साक्ष्यों का एक प्रमुख केंद्र था। यहाँ पे चंद्रपुर, मैं यहाँ पे डिटेलिंग नहीं करता। ठीक है, इसके ऊपर छत्तीसगढ़ के जो पांच नवगठित जिले हैं, पांच नवगठित जिले का पूरा का पूरा एक डिटेल वीडियो भी बनाया गया है। हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर ज्वाइन कर लीजिए CGPSC e-pathshala करके। उस टेलीग्राम चैनल पे मैं आपको लिंक शेयर कर दूंगा, उस, उस पांच नवगठित जिले को भी अच्छे से पढ़ के जाइएगा। ठीक है, क्योंकि पांच नवगठित जिले करंट के सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्वेश्चन बन सकता है। और हाँ, आज के डेट में CGPSC e-pathshala के नाम पे बहुत से फर्जी टेलीग्राम चैनल बन चुके हैं। अभी हमारे टेलीग्राम चैनल पे पचहत्तर हजार से ज्यादा बच्चे जुड़े हुए हैं, तो इस टेलीग्राम चैनल को ही सब्सक्राइब कीजिएगा। किसी में बारह हजार, किसी में दस हजार, केवल नाम रख करके बहुत से स्टूडेंट को उन्होंने जोड़ के रखा है। तो ऐसे फर्जी टेलीग्राम चैनल से बचिएगा। एट प्रेजेंट हमारे टेलीग्राम चैनल CGPSC e-pathshala में पचहत्तर हजार से ज्यादा बच्चे जुड़े हैं, उसे ज्वाइन हो जाइए, वहां पे मैं लिंक शेयर कर दूंगा। पांच नवगठित जिलों को अच्छे तैयारी करके जाइएगा। नेक्स्ट देखिए, निम्न में से कौन सा एक नवगठित जिला, निम्न में से कौन सा एक जिला नवगठित जिला मनेन्द्रगढ़, चिरमिरी, भरतपुर के साथ सीमा साझा नहीं करता है? ठीक है, option A Koriya, option B Korba, option C Surajpur, option D Gaurela Pendra Marwahi. देखिए ध्यान दीजिएगा, यहां पे गलती करेंगे बच्चे, क्योंकि जो पहले जो गवर्नमेंट का जो आपका दावा पत्ती वाला जो नोटिफिकेशन आया था उसमें आपका जो सूरजपुर जिला है ये आपका मनेन्द्रगढ़, चिरमिरी, भरतपुर के साथ सीमा साझा करता था। ठीक है, लेकिन अभी जो ऑफिशियल जो मैप गवर्नमेंट के द्वारा पब्लिश किया गया है, इस ऑफिशियल मैप में डायरेक्ट आपको यहां पे देखने के लिए मिलेगा कि ये जो मनेन्द्रगढ़, चिरमिरी, भरतपुर है ये आपके सूरजपुर के साथ सीमा साझा नहीं करता है। ठीक है, तो यहां पे गलती करने से बचिएगा। पहले वाला जो दावा पत्ती वाला नोटिफिकेशन आया था अब उसे हमें अनदेखा करना है। ठीक, तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा आपका सूरजपुर। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखिए ये है आपका, यहां पर अगर आप देखेंगे तो इसके उत्तर में ये उत्तर दिशा में मध्य प्रदेश के सीधी सिंगरौली के साथ, आपके दक्षिण दिशा में गोरेला पेंड्रा मरवाही और आपके कोरबा जिले के पोड़ी उपरौड़ा के साथ, पूर्व दिशा में कोरिया जिला और पश्चिम दिशा में मध्य प्रदेश के अनूपपुर और शहडोल के साथ ये सीमा साझा करता है। नेक्स्ट देखिए, पूरा मानवकालीन हाथामाड़ा गुफा शैलचित्र किस जिले में प्राप्त हुए हैं? ठीक है, option A Surguja, option B Jashpur, option C Korba और ऑप्शन डी है आपका रायगढ़। हाथामाड़ा नाम से ही स्पष्ट है, यहां पर जो है एक गुफा है जहां पर अड़सठ से अधिक अड़सठ से अधिक हाथों के निशान है, प्राकृतिक रंगों से बने आदि मानव के काल के, आदि मानव के काल के जो है यहां पर आपके शैलचित्र मौजूद है, जहां पे बहुत से पंजों के निशान है। इस कारण से इसका नाम ही पड़ गया है आपका हाथामाड़ा। क्या नाम पड़ा है? हाथामाड़ा। तो देखिए ये हाथामाड़ा किस स्थान पर है? ये हाथामाड़ा मौजूद है आपके कोरबा जिले में। देखिए ये जो है ऐसा नहीं है कि इसकी खोज अभी हुई है, इसकी खोज काफी पहले हो चुकी है, लेकिन हाल फिलहाल में यहां पर जो है आपकी एक लिपि प्राप्त हुई है जिसे आदि ब्राह्मी लिपि बताया जा रहा है। ठीक है, जिसे आदि ब्राह्मी लिपि बताया जा रहा है। आदि ब्राह्मी लिपि, ब्राह्मी लिपि और ये आदि ब्राह्मी लिपि का मतलब क्या है? ब्राह्मी लिपि जो बहुत पुरानी है, यानी कि स्टार्टिंग स्टेज जब ब्राह्मी लिपि डेवलप हुआ था, यहां पे आदि ब्राह्मी लिपि के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। और इस यहां पे जो आदि ब्राह्मी लिपि के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं, इसके खोज करता है हरि सिंह क्षत्रिय। ठीक है, इनका भी नाम याद रखिएगा, इसके खोज करता है हरि सिंह क्षत्रिय, हरि सिंह क्षत्रिय इस आदि ब्राह्मी लिपि जो कि हाथामाड़ा प्राप्त हुआ है इसकी खोज करता है। इसके साथ साथ और दो नाम याद रख लीजिएगा, भांजीलाल, सॉरी मोंजीलाल और भांतीलाल। ठीक, लेकिन मेन नाम याद रखना है आपके हरि सिंह क्षत्रिय का। ठीक, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन राजीव माघी पुन्नी मेला के संदर्भ में सही नहीं है? ठीक है, सही नहीं है। देखिए यहां पर सही और सही नहीं, थोड़ा सा इस पे ध्यान देना। जैसे ही पढ़ेंगे सही करके तो सबसे पहले सही कथन चुनने बैठ जाएंगे, जबकि उसके आगे लिखा है कि सही नहीं है, यानी कि असत्य कथन चुनने के लिए बोल रहे हैं। ऑप्शन ए, इस मेले का आयोजन प्रतिवर्ष गरियाबंद जिले में होता है। ऑप्शन बी, यह मेला माघ पूर्णिमा से रामनवमी तक आयोजित होता है। ऑप्शन सी, इस वर्ष इस मेले का आयोजन, यानी कि वर्ष 2022 की बात हो रही है, वर्ष 2022 में इस मेले का आयोजन 20 फरवरी से लेकर के 1 मार्च 2022 तक आयोजित हुआ। ऑप्शन डी जो है, सॉरी आपका कथन द जो है, यह त्रिवेणी संगम पर स्नान हेतु तीन प्रमुख तिथि निर्धारित की गई थी। अब देखिए सही उत्तर कौन कौन सा है, इस पर थोड़ा ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले ये जो आपका राजिम, राजिम किस जिले में स्थित है? गरियाबंद जिले में है। तो इस मेले का आयोजन गरियाबंद जिले में होता है, यह कथन सही है। यह मेला माघ पूर्णिमा से लेकर के रामनवमी तक होता है, यह कथन गलत है, क्योंकि ये जो मेले का आयोजन है ये माघ माह के पूर्णिमा से लेकर के आपके महाशिवरात्रि तक होता है। ठीक है, महाशिवरात्रि, शंकर जी का दिन महाशिवरात्रि तक होता है। इस वर्ष इस मेले का आयोजन 20 फरवरी से लेकर 1 मार्च तक हुआ, यह कथन गलत है। इस मेले का जो आयोजन है यह 16 फरवरी से लेकर के 1 मार्च तक हुआ।
ठीक है, अगला कथन है त्रिवेणी संगम पर तीन तिथि निर्धारित की गई है। हर साल जो तीन तिथि निर्धारित किया जाता है। एक था आपका 16 तारीख जिस दिन माघ पूर्णिमा था, ठीक है, माघ पूर्णिमा के दिन। एक था आपका 1 मार्च जिस दिन था आपका महाशिवरात्रि, और एक बीच में था आपका 28 फरवरी जिस दिन था आपका जानकी जयंती। क्या था? जानकी जयंती। हर साल जो है इन तीन तिथि में माघ पूर्णिमा, जानकी जयंती और महाशिवरात्रि के अवसर पर जो है इस इसमें जो है स्नान की तिथि निर्धारित की जाती है। तो कौन कौन सा कथन जो है आपका सही नहीं है? सही नहीं है कौन कौन सा है? ब और स जो है आपका सही नहीं है। ठीक, नेक्स्ट देखिए, आजादी से अंत्योदय तक अभियान के तहत प्रदेश की स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों के गांवों को विकसित किए जाने हेतु चिन्हांकित किया गया है। निम्न में से कौन सा स्थान इसमें शामिल नहीं है? देखिए, हमारा जो भारत देश है वो आजादी का अमृत महोत्सव मनाया जा मना रहा है। इसके तहत अलग अलग अभियान चलाए जा रहे हैं। एक अभियान है आजादी से अंत्योदय तक। इस आपके आजादी से अंत्योदय तक अभियान में ऐसे स्वतंत्रता सेनानी जो कि गुमनाम है उन्हें लोगों के सामने लाया जा रहा है। पूरे भारत के अलग अलग राज्यों से निन्यानवे स्वतंत्रता सेनानियों का चयन किया गया है। ठीक है, हमारे प्रदेश के तीन स्वतंत्रता सेनानियों का जो है इस आजादी से अंत्योदय तक अभियान में किया गया है। देखिए, इस अभियान का मुख्य उद्देश्य क्या है, हम में से बहुत से लोग जो है बड़े बड़े स्वतंत्रता सेनानियों के नाम अक्सर जानते हैं, जैसे कि सुभाष चंद्र बोस, आपका लाला लाजपत राय, पंडित जवाहरलाल नेहरू, महात्मा गांधी, ठीक है, भगत सिंह, आपका चंद्रशेखर आजाद, इनके नाम पूरे भारत में अधिकांश लोग जानते हैं। लेकिन प्रदेश के हर एक राज्य के एक गुमनाम स्वतंत्रता सेनानी है जिन्होंने अपने क्षेत्रीय स्तर पर भारत की आजादी के लिए कार्य किया, लेकिन वो गुमनाम है। उन्हें सामने लाने के लिए आजादी से अंत्योदय अभियान चलाया जा रहा है और जिस जिस गांव में, जिस क्षेत्र में उनका जन्म हुआ उस क्षेत्र को विकसित किया जाएगा ताकि लोग उनके बारे में जान सकें। तो उस हमारे प्रदेश के टोटल तीन स्वतंत्रता सेनानी और उनके गांवों का चयन हुआ है, तो कौन सा आपका एक शामिल नहीं है? ठीक है, दहान ग्राम, दहान ग्राम जो कि आपके राजनांदगांव में स्थित है और यहां पर जन्म हुआ था आपके ठाकुर प्यारेलाल का। किसका? ठाकुर प्यारेलाल सिंह, जो कि आपके मिल, एक मिनट, प्यारेलाल जो कि आपके मिल मजदूर आंदोलन के प्रणेता थे। ठीक है, जो बीएनसी मिल मजदूर आंदोलन हुआ, ठीक, छत्तीसगढ़ में सहकारिता के जनक कहलाते हैं। कंडेल, कंडेल जो कि आपके धमतरी में स्थित है, धमतरी में स्थित कंडेल, जहां पे आपके बाबू छोटेलाल श्रीवास्तव का जन्म हुआ, बाबू छोटेलाल श्रीवास्तव, ठीक, बाबू छोटेलाल श्रीवास्तव का यहां पर जन्म हुआ, जो कि आपके कंडेल नहर सत्याग्रह से संबंधित है। उसके बाद नेक्स्ट है आपका घोटुल मुंडा ग्राम, घोटुल मुंडा ग्राम जो कि कांकेर में स्थित है। कहां पर? कांकेर में स्थित है। यहां पर जो है आपके आ, क्या नाम था उनका, कुम्हार, ठीक है, कुम्हार सोनू, आ, इनका एक्चुअली में नाम आ, आगे हम डिस्कस करेंगे, रुकिए मेरे को इनका नाम याद नहीं आ रहा है। और चौथा है आपका चमसूर ग्राम, चमसूर ग्राम जो कि गरियाबंद में, गरियाबंद में स्थित है चमसूर ग्राम, जहां पे पंडित सुंदरलाल शर्मा, पंडित सुंदरलाल शर्मा का जन्म हुआ था, ठीक है, जिन्हें छत्तीसगढ़ गांधी भी कहा जाता है। तो कौन सा एक आंसर सही होगा? देखिए यहां पर आएगा घोट, यहां पे आएगा आपका चमसूर ग्राम, चमसूर ग्राम आपके पंडित सुंदरलाल शर्मा, ये गांव शामिल नहीं है। तीन गांव शामिल है, कौन कौन से? दहन ग्राम, राजनांदगांव, कंडेल ग्राम, धमतरी और आपके घोटुल मुंडा कांकेर, ठीक। देखिए कंगलू कुम्हार, इनका नाम मेरे को याद नहीं रहता है। देखिए ठाकुर प्यारेलाल सिंह, राजनांदगांव, दहन ग्राम, छोटेलाल श्रीवास्तव, धमतरी, कंडेल ग्राम और कंगलू कुम्हार कांकेर, घोटुल मुंडा ग्राम। ये जो आपके कंगलू कुम्हार है, देखिए इनसे, इनके बारे में तो आप परिचय होंगे, ये सहकारिता के जनक, बीएनसी मिल मजदूर आंदोलन के प्रणेता बाबू छोटेलाल श्रीवास्तव जो कि आपके कंडेल नहर सत्याग्रह संबंधित है, और कंगलू कुम्हार, कंगलू कुम्हार देखिए वर्ष 1920 में जब महात्मा गांधी जी का छत्तीसगढ़ में आगमन हुआ था, उनके आगमन से पहले ही कंडेल नहर सत्याग्रह समाप्त हो चुका था। लेकिन जब वो हमारे छत्तीसगढ़ में आए और उन्होंने पैदल यात्रा की तो महात्मा गांधी के साथ आपके कंगलू कुम्हार जी ने उस जो आपकी जनता की, जनता की जो भीड़ था उनका नेतृत्व किया था। महात्मा गांधी जी ने हमारे छत्तीसगढ़ प्रवास के दौरान कंगलू कुम्हार को झंडा देकर के सम्मानित किया था, ठीक है, झंडा देकर के सम्मानित किया था और उसी झंडे को लेकर के जगह जगह पे जाकर के कंगलू कुम्हार के द्वारा झंडा चौक की भी स्थापना की गई थी, ठीक है। तो याद रखिएगा घोटुल मुंडा किस आपके जिले में है? कांकेर, कंडेल, धमतरी, दैहान, राजनांदगांव। दैहान ठाकुर प्यारेलाल सिंह, कंडेल बाबू छोटेलाल श्रीवास्तव, घोटुल मुंडा ये है आपका कंगलू कुम्हार, ठीक। नेक्स्ट देखिए, खेलो इंडिया यूथ गेम से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। खेलो इंडिया यूथ गेम का आयोजन 4 से 13 जून 2022 के मध्य सूरत गुजरात में हुआ। छत्तीसगढ़ छत्तीसगढ़ राज्य से 13 खेलों में 122 खिलाड़ियों ने हिस्सा लिया। इस प्रतियोगिता में छत्तीसगढ़ से छत्तीसगढ़ ने कुल 11 पदक जीते। इस वर्ष खेलो इंडिया में 3 स्वदेशी खेलों को जोड़ा गया। देखिए ध्यान से पढ़िए, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, सही उत्तर चुनिए, ठीक। इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा कथन आधारित प्रश्न जो है अब एग्जाम में पूछा जा रहा है। सबसे पहला, खेलो इंडिया यूथ गेम का आयोजन जो है 4 से लेकर के 13 जून के मध्य सूरत गुजरात में हुआ। ध्यान दीजिएगा ये कथन गलत है। इसका जो आयोजन है ये पंचकुला, पंचकुला हरियाणा में इसका आयोजन हुआ है, ठीक है। डेट, कई लोग को डेट याद रहता है, स्थान याद नहीं रहता, और कई लोग को स्थान याद रहता है, डेट याद नहीं रहता, तो डेट पे फोकस कीजिएगा। छत्तीसगढ़ से जो है 13 खेलों में 122 खिलाड़ियों ने हिस्सा लिया, कथन सही है। इस प्रतियोगिता में छत्तीसगढ़ ने 11 पदक जीते, यह भी कथन सही है। इस वर्ष खेलो इंडिया में जो है 3 स्वदेशी खेलों को शामिल किया गया, यह गलत है। इस साल जो है टोटल पांच, टोटल पांच खेलों को शामिल किया गया। एक है आपका थांगटा, ठीक है, बोल के बताता हूं। एक है आपका थांगटा, थांगटा जो है ये मणिपुर का मार्शल आर्ट कहा जाता है। एक है आपका गतका जिसे पंजाब का मार्शल आर्ट कहा जाता है। एक है आपका मलखंब जिसे आपका मलखंब जो है ये मध्य प्रदेश का राजकीय खेल का दर्जा इसे प्राप्त है, ठीक। एक है आपका योगासन, योग मुद्रा बाबा रामदेव आप सभी जानते हैं, ठीक है। और एक है आपका कलरी यट्टू जो कि आपकी केरल का मार्शल आर्ट जिसे कहा जाता है। तो टोटल आपके पांच स्वदेशी खेलों को शामिल किया गया है, ठीक। तो इसमें अगर आप ध्यान देंगे तो कौन कौन सा आपका कथन सही है, केवल ब और स बस सही है, ठीक, इंपॉर्टेंट है, याद रखना। देखिए जो अब खेलो इंडिया यूथ गेम 2021, ये 2021 था जिसका आयोजन 2022 में हुआ। पंचकुला हरियाणा में इसका आयोजन हुआ। 13 खेलों में 122 खिलाड़ियों ने हिस्सा लिया, 11 पदक जीते जिसमें से दो स्वर्ण पदक, तीन रजत पदक और छह कांस्य पदक थे। छत्तीसगढ़ जो है इस खेलो इंडिया यूथ गेम में बाईसवें स्थान पर रहा। इस वर्ष खेलो इंडिया यूथ गेम में पांच स्वदेशी खेलों को शामिल किया गया। देखिए पांच स्वदेशी खेल कौन कौन से है, ये है आपका गतका, ठीक है, गतका जो कि पंजाब का मार्शल आर्ट है। ये है आपका थांगता जो कि मणिपुर का मार्शल आर्ट है। ये है आपका कल, ये है आपका कलारी पयट्टू जो कि केरल का मार्शल आर्ट है। ये है मलखम जो कि आपके मध्य प्रदेश का राजकीय खेल है। और एक है योगासन, योग मुद्रा बाबा रामदेव सभी परिचित है, ठीक। नेक्स्ट देखिए, प्रदेश का प्रदेश की एक प्रतिष्ठित खिलाड़ी जिनका नाम है योगेश्वरी यादव का संबंध किस खेल से है? योगेश्वरी यादव जो कि वर्ष 2020 की हमारे प्रदेश की स्टार प्लेयर है, ठीक है, इनका नाम याद रखना है, इससे क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना बहुत ज्यादा है। योगेश्वरी यादव का संबंध किस खेल से है? Option A mallakhamb, option B मुक्केबाजी यानी कि बॉक्सिंग, ऑप्शन सी भारोत्तोलन वेट लिफ्टिंग, ऑप्शन डी तलवारबाजी फेंसिंग। इनका संबंध किस खेल से? फटाफट आंसर दीजिएगा, ठीक है। 2022 की ये स्टार प्लेयर है। देखिए ज्ञानेश्वरी यादव ये हाईलाइट में क्यों आई? क्योंकि मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा इनके खेल में जो है, इनके इनके खेल में ये, इनकी प्रदर्शन को देखते हुए मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा इन्हें छत्तीसगढ़ पुलिस में एएसआई के पोस्ट पर भी इन्हें नियुक्त किया गया है, ठीक है। एएसआई का पोस्ट डायरेक्ट इन्हें एएसआई का पोस्ट दिया गया है इनके परफॉर्मेंस को देखते हुए। देखिए इनका जो संबंध है वो है आपके वेट लिफ्टिंग से, ठीक है, भारोत्तोलन से। हिंदी में भी याद रखिएगा, कई बार आप इंग्लिश में याद रखते हैं, हिंदी में नाम याद नहीं रहता। भारोत्तोलन वेट लिफ्टिंग, ठीक। देखिए ये जो आपके जो ज्ञानेश्वरी यादव है, ज्ञानेश्वरी यादव का संबंध वेट लिफ्टिंग से है, जिन्हें मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा छत्तीसगढ़ पुलिस में एएसआई के पोस्ट पर भी इन्हें नियुक्त किया गया है। इस इन्होंने जो है IWF junior junior world weight lifting championship जिसका आयोजन ग्रीस में हुआ, यहां पर जो है इन्होंने सिल्वर मेडल जीता है। और सिल्वर मेडल जीतने के साथ वेट लिफ्टिंग के क्षेत्र में यह मेडल जीतने वाली यह हमारे प्रदेश की पहली महिला वेट लिफ्टर है। साथ ही साथ इन्होंने खेलो इंडिया यूथ गेम में, ठीक है, खेलो इंडिया खेलो इंडिया यूथ गेम में इन्होंने गोल्ड मेडल भी जीता है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, इनका नाम याद रखना है, ठीक। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है सुमेलित कीजिए। आप सभी को पता होगा लास्ट ईयर 2022 में हमारे प्रदेश के चार नगर निगम में आपके चुनाव हुए और चुनाव के साथ जो है उन नगर निगम में महापौर भी आपकी नियुक्त हुए हैं। तो एक तरफ आपके नगर निगम के नाम है, प्रदेश के चौदह नगर निगम है, चौदह में से चार नगर निगम में आपके चुनाव हुए और इधर महापौर के नाम है, तो इसे सुमेलित कीजिए बोल रहा है, ठीक है। देखिए ध्यान से इसे देख लीजिए और फटाफट उसका जो है नीचे आंसर कीजिए, ठीक। देखिए भिलाई नगर निगम, भिलाई नगर निगम के महापौर बने हैं आपके नीरज पाल। रिसाली नगर निगम जिसका पहली बार चुनाव हुआ आपके रिसाली नगर निगम में, क्योंकि हमारे प्रदेश का गठित चौदहवां नगर निगम है, जिसकी महापौर बनी है आपके शशि सिन्हा। भिलाई चरौदा के आपके महापौर बने हैं निर्मल कोसरे और बिरगांव नगर निगम के आपके महापौर बने हैं नंदलाल देवांगन। एक प्रश्न ये भी पूछ सकता है कि वर्ष 2022 में प्रदेश में जो आपके चार नगर निगम चुनाव हुए उनमें से कौन सा एक शामिल नहीं था। तीन नाम दे देगा, एक नाम किसी और नगर निगम का दे देगा, ठीक है। तो ध्यान से थोड़ा सा क्वेश्चन को अटेम्प्ट कीजिएगा। अब देखिए इसका आंसर क्या होगा, दो एक चार तीन, देख लीजिए ये वाला आपका ऑप्शन बी। नेक्स्ट देखिए यहां पे आपको दिया गया है, देखिए बीरगांव नगर निगम के है कांग्रेस के आपके नंदलाल देवांगन, नीरज पाल है आपके भिलाई नगर निगम के, भिलाई चरौदा के है आपके निर्मल कोसरे और रिसाली नगर निगम के है आपके शशि सिन्हा। एक चीज याद रखिएगा, हमारे प्रदेश में टोटल आपके चौदह नगर निगम है और चौदह नगर निगम में से पांच नगर निगम में जो है आपके महिला महापौर का प्रतिनिधित्व है, ये इंपॉर्टेंट है, याद रखना है, ठीक है। अब इसको याद रखने का तरीका क्या है, अभी हाल ही में मूवी आई थी ट्रिपल आर, याद है ट्रिपल आर, एक आर से रिसाली, एक आर से आपका राजनांदगांव और एक आर से आपका रायगढ़। फिर याद रखना है आपको सी सी जे, ठीक है, सी जे, सी से चिरमिरी, जे से आपका जगदलपुर। तो हमारे छत्तीसगढ़ के पांच नगर निगम में जो है आपके महिला महापौर का प्रतिनिधित्व है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, थोड़ा याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, चीनी यात्री ह्वेनसांग का ताड़पत्र पंखा प्रदेश के किस जिले से प्राप्त हुआ है? Option A Gariaband, option B Mahasamund, option C Bijapur, option D option C Bilaspur, option D Bijapur. देखिए जो आपका ह्वेनसांग है, ह्वेनसांग जो कि एक चीनी यात्री था, ठीक है, बौद्ध धर्म से संबंधित जानकारी एकत्र करने के लिए वो भारत में आया था। हमारे छत्तीसगढ़ वाले क्षेत्र से वो सातवीं सदी, सातवीं सदी के आसपास, सातवीं ईसा पूर्व के आसपास आसपास जो है वो हमारे इस छत, हमारे छत्तीसगढ़ वाले क्षेत्र से होकर के गुजरा, ठीक है। सिक्स थर्टी नाइन जो है ये कुछ उसका टाइम पीरियड था। तो हमारे प्रदेश के किस स्थान से उसके ताड़पत्र प्राप्त हुए हैं? देखिए इसका आंसर होगा आपके बीजापुर। बीजापुर में मौजूद है आपके कंकालीन माता मंदिर। कंकालीन माता मंदिर जब वो हमारे छत्तीसगढ़ वाले क्षेत्र से होकर गुजर रहा था तो बीजापुर के कंकालीन माता मंदिर में उसने जो है अपना ताड़पत्र, आप देखे होंगे चाइनीज लोगों को हमेशा जो है आपके एक पंखा लेके घूमते हैं, तो उसने ताड़पत्र से बना हुआ पंखा कंकालीन माता मंदिर में भेंट स्वरूप दिया।
आज भी जो है इस कंकालीन माता मंदिर के प्रांगण में एक प्रतिमा मौजूद है जो कि ह्वेनसांग की प्रतिमा है, जो कि कटार यानी कि तलवार लिए हुए है और उसके साथ में एक तोते का अंकन है। तो इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा कि ह्वेनसांग की प्रतिमा कहां पर है? बीजापुर के कंकालीन माता मंदिर में, ठीक है। कहां पर? कंकालीन, कंकालीन माता मंदिर में जो है आपका बीजापुर में इसकी प्रतिमा भी मौजूद है और उसके द्वारा भेंट स्वरूप दिया गया ताड़पत्र भी यहां पर मौजूद है, ठीक। नेक्स्ट देखिए, का पहला सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट किस जिले में स्थापित किया गया है? Option A Raipur, option B Janjgir Champa, option C Bilaspur, option D Bastar. देखिए सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट का मतलब क्या होता है? सीवरेज ट्रीटमेंट यानी कि जो पानी, जो कि दूषित पानी है उसे ट्रीटमेंट करके शुद्ध करना, यह कहलाता है आपका सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट। तो ये किस जिले में स्थापित है? ध्यान दीजिएगा, ये स्थापित किया गया है आपके बस्तर के, बस्तर के जगदलपुर के बालीकोटा में, ठीक है, बस्तर के जगदलपुर के बालीकोटा में यह सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट स्थापित किया गया है। देखिए जगदलपुर और उसके आसपास के शहरों में जो आपका दूषित पानी है, दूषित पानी को 10 किलोमीटर लंबे पाइपलाइन के माध्यम से बालीकोटा में स्थित इस सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट पहुंचाया जाता है। और ये जो सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट पानी को शुद्ध करके, शुद्ध पानी को जो है आपके ट्रीटमेंट करने के पश्चात इसे इंद्रावती नदी में प्रवाहित करता है। तो हमारे प्रदेश का जो पहला सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट है ये बालीकोटा बस्तर में स्थापित किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, प्रदेश का कौन सा एक ऐतिहासिक स्थल अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस सत्तर पचहत्तर आइकॉनिक स्थलों में शामिल किया गया था? ऑप्शन ए भोरमदेव मंदिर कवर्धा, ऑप्शन बी महामाया मंदिर बिलासपुर, ऑप्शन सी सिरहासार भवन Bastar, option D Dholkal Ganesh Dantewada. अब देखिए पचहत्तर आइकॉनिक स्थल, आप सभी को पता है कि हमारा जो आपका भारत देश है यह आपका आजादी का पचहत्तरवां अमृत महोत्सव मना रहा है। तो इस साल जो है आपके अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस जो कि 21 जून को मनाया जाता है प्रति प्रतिवर्ष, प्रतिवर्ष को जो आपका 21 जून को जो आपका अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस जो मनाया जाता है, तो इस साल जो आपका योग दिवस मनाया गया उसमें पूरे देश भर के 75 आइकॉनिक स्थलों का चयन किया गया था। हमारे छत्तीसगढ़ से भोरमदेव मंदिर, भोरमदेव मंदिर जिसे छत्तीसगढ़ का खजुराहो भी कहा जाता है, ठीक है, छत्तीसगढ़ का इसे खजुराहो भी कहते हैं। इस मंदिर का निर्माण 11वीं सदी के आसपास हुआ था, ठीक है, 11वीं सदी में इस मंदिर का निर्माण हुआ था। फणी नागवंशीय शासक, फणी नागवंशीय शासकों ने जो है इस मंदिर का निर्माण किया था। गोपाल, ठीक है, गोपाल देव के द्वारा जो है इस मंदिर का निर्माण किया गया था। तो इतने सारे फैक्ट आपको याद रखने हैं, ठीक है। भोरमदेव मंदिर जो है इस साल अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के अवसर पर 75 आइकॉनिक स्थलों की सूची में शामिल था। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है विश्व का एकमात्र श्री यंत्र आकार का गुम्बद वाला सेमरू मठ अघोरनाथ दरबार किस जिले में स्थित है? अनएक्सपेक्टेड था कि ये क्वेश्चन आएगा, लेकिन ये क्वेश्चन आया हुआ था। ध्यान दीजिएगा, समेरू मठ अघोरनाथ दरबार किस जिले में स्थित है? Option A Bilaspur, option B Raipur, option C Rajnandgaon, option D आपका कबीर धाम। देखिए ये जो आपका मंदिर होता है, मंदिर का जो स्ट्रक्चर होता है, इसके ऊपर में अगर ऐसा गोल शेप में कुछ रहा तो ये कहलाता है आपका गुम्बद, शिखर, ठीक है। तो ये जो आपका ये, ये जो शिखर है ये आपके श्री यंत्र आकार का है। किस आकार का है? श्री यंत्र आकार का गुम्बद है। इसमें जो है टोटल आपके तैंतालीस, तैंतालीस इसमें कोण बने हुए, कोण बने हुए यानी कि ऐसे कॉर्नर बने हुए हैं, और हर एक कोण में जो है आपका शिवलिंग स्थापित किया गया है। शिवलिंग जो कि किसका बना हुआ है? जो कि आपका मरकरी का बना हुआ है, ठीक है, एच जी मरकरी। ऐसा यहां पे मान्यता है कि जो आपके मरकरी से बने हुए जो शिवलिंग से यहां पर जो ध्यान लगाया जाता है तो उसमें ध्यान लगाने में, ध्यान केंद्रित करने में यह सहायता करता है। पारद से निर्मित आपका शिवलिंग, पारद कहा जाता है, पारद या आपका मरकरी, ठीक है। तो ये मौजूद है आपके रायपुर में। ये जो आपका मठ है सेमरू मठ अघोरनाथ दरबार, ठीक है, ये कहां पर मौजूद है? ये मौजूद है आपके रायपुर जिले में। नेक्स्ट देखिए, बादल अकादमी जगदलपुर का संबंध किस क्षेत्र से है? डांस प्रशिक्षण, आर्ट प्रशिक्षण, लिटरेचर प्रशिक्षण और उपरोक्त सभी। देखिए जो बादल एकेडमी है, बादल एकेडमी आपका मौजूद है आपका आसना, आसना ग्राम बस्तर में मौजूद है, ठीक है, आसना ग्राम बस्तर में मौजूद है। Badal, B A D A L, Badal academy. Badal academy इसका फुल फॉर्म ही है आपका Bastar academy of, Bastar academy of dance art and literature, ठीक है, डांस आर्ट एंड लिटरेचर ये इसका फुल फॉर्म ही है, ठीक है। तो यहां पर जो है सभी प्रकार के यानी कि डांस, आर्ट और लिटरेचर इसका जो है प्रशिक्षण दिया जाता है। हाल ही में चर्चा में क्यों रहा, ध्यान दीजिएगा। जो बादल एकेडमी जो कि आसना आपके बस्तर में स्थित है, इसका इसका जो पूरा नाम है Bastar academy of dance art and literature, इसे करेक्ट कीजिएगा, डांस आर्ट एंड लिटरेचर। हाल ही में चर्चा में इसलिए रहा क्योंकि 25 जून 2022 को यहां पर डिसाइड किया गया है कि प्रत्येक शनिवार जो बस्तर और उसके आसपास में निवास करने वाली जो आदिवासी जनजातियां हैं तो उनके जनजाति से संबंधित यानी कि उनका पहनावा, रहन सहन, बोली भाषा, नृत्य संगीत, पूजा पद्धति आदि परंपरा का प्रदर्शन किया जाएगा। यानी कि यहां पर बादल मंडई का आयोजन किया जाएगा और प्रत्येक शनिवार को आयोजित होने वाले बादल मंडई में अलग अलग जनजातियों के उनके रहन सहन का तरीका, पहनाव का तरीका, बोली भाषा, नृत्य, उसका जो है यहाँ पे प्रदर्शनी लगाया जाएगा। इसकी शुरुआत 25 जून 2022 से की गई। सबसे पहले जो है धुरवा संस्कृति पर आधारित आपके बादल मंडई का आयोजन किया गया। नेक्स्ट देखिए, प्रदेश का सबसे बड़ा धान म्यूजियम किस जिले में स्थित है? Option A Raigarh, option B Bastar, option C Dhamtari, option D इनमें से कोई नहीं। ध्यान दीजिएगा, ये जो आपका हमारे प्रदेश का जो सबसे बड़ा आपका धान का जो म्यूजियम है, यहां पर चौबीस हजार चौबीस हजार से ज्यादा यहां पर धान की प्रजातियां, धान के किस्में मौजूद है। देखिए ये है आपके हमारे प्रदेश का सबसे बड़ा धान का म्यूजियम। हाल ही में चर्चा में इसलिए रहा क्योंकि जहां पर यह धान का म्यूजियम है वहां पर आपका डीएनए फिंगरप्रिंट, ठीक है, 16,400 से अधिक प्रजातियों का डीएनए फिंगरप्रिंट भी यहां पर संग्रह किया गया है, ठीक है, डीएनए फिंगरप्रिंट भी यहां पे संग्रह किया गया है। डीएनए फिंगरप्रिंट संग्रह करने का मतलब क्या है कि अगर कल के डेट में अगर किसी भी हादसे के कारण ये पूरे के पूरे किस्में, मान लीजिए यहां पे जो है आपके धान म्यूजियम में आग लग गया, पूरा का पूरा किस्म जो है जल के बर्बाद हो गया, उस कंडीशन में यहां पे आज के डेट में सोलह हजार, चौबीस हजार में से सोलह हजार चार सौ धान के प्रजातियों के डीएनए सैंपलिंग ले लिया गया है, ताकि कल के डेट में अगर किसी हादसे में अगर इनको नुकसान होता है तो इस डीएनए फिंगरप्रिंट के माध्यम से इनका पुनः उत्पादन किया जा सके। तो ध्यान दीजिएगा, ये जो है ये मौजूद है आपके रायपुर में। कहां पर मौजूद है? रायपुर में मौजूद है। रायपुर के कहां पर? आपकी जो इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय है वहां पर मौजूद है आपके हमारे प्रदेश का सबसे बड़ा धान म्यूजियम। नेक्स्ट देखिए, देश की सबसे बड़ी कोयला उत्पादन company South Eastern Coalfield Limited SECL का पहला ताप विद्युत संयंत्र कहां प्रस्तावित है? Option A Chachai, option B Lalpur, option C Mukund Ghat, option D है आपका लैलूंगा। तो कहां पर प्रस्तावित है? ध्यान दीजिएगा, साउथ ईस्टर्न कोलफील्ड लिमिटेड जो कि आपके कोल इंडिया की एक सब्सिडरी कंपनी है, ठीक है, साउथ इंडियन कोलफील्ड लिमिटेड, इसका मुख्यालय कहां पर है? इसका मुख्यालय है आपका बिलासपुर में, ठीक है। कोल इंडिया की जो सब्सिडरी कंपनी है कौन कौन सी है? सीसीएल, एमसीएल, ठीक है, ये जो आपका एचसीएल, एन, एनसीएल, ये सभी के सभी जो है आपके कोल इंडिया की सब्सिडरी कंपनी है, यानी कि सहायक कंपनी है। हमारे छत्तीसगढ़ में कोयले का उत्खनन करती है कोल इंडिया की subsidiary company South Eastern Coalfield Limited. देखिए ये तो कोयले का उत्खनन करती है, लेकिन पहली बार यह अपना एक ताप विद्युत संयंत्र स्थापित करने जा रही है। ध्यान दीजिएगा, ये कहां पर स्थापित करने जा रही है? ये स्थापित करने जा रही है आपके चचई में। चचई जो कि मौजूद है आपके मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश के अमरकंटक में मौजूद है। कहां पर मौजूद है? मध्य प्रदेश के अमरकंटक में मौजूद है। मध्य प्रदेश के अमरकंटक के चचई में मौजूद है अमरकंटक ताप विद्युत संयंत्र। अमरकंटक ताप विद्युत संयंत्र चचई के साथ जो है एमओयू हस्ताक्षर किया गया है और इस आपके समझौते के तहत इस चचई में छह सौ साठ, छह सौ साठ मेगावाट का यहां पर आपके ताप विद्युत संयंत्र प्रस्तावित है। इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही नहीं है। सबसे पहला, मुख्यमंत्री श्रमिक सियान सहायता योजना की शुरुआत एक मई दो हज़ार बाईस को की गई। इस योजना के अंतर्गत एक मुश्त पंद्रह हजार रुपए की राशि हितग्राहियों को प्रदान की जाती है। योजना अंतर्गत न्यूनतम आयु उनसठ वर्ष और अधिकतम आयु साठ वर्ष पंजीकृत बुजुर्ग श्रमिक होंगे। इस योजना के लाभ हेतु पात्र हितग्राही को छत्तीसगढ़ भवन एवं अन्य सन्निर्माण मंडल में पंजीकृत भवन कर्मकार कल्याण मंडल के अंतर्गत श्रमिक विगत तीन वर्ष से पंजीकृत हो। देखिए नाम से ही स्पष्ट है सियान, सियान का मतलब होता है बुजुर्ग। इसकी शुरुआत कब हुई? ध्यान दीजिएगा, एक मई दो हज़ार बाईस को अंतर्राष्ट्रीय श्रम दिवस के अवसर पर जो है इस योजना की शुरुआत हुई। इस योजना के अंतर्गत एक मुश्त, देखिए या इसमें जो है, इसमें जो एज लिमिट है वो है उनसठ वर्ष और अधिकतम है साठ वर्ष। अब बोलेंगे कि केवल एक वर्ष का गैप, देखिए बुजुर्ग जो है, बुजुर्ग की कैटेगरी जनरली साठ वर्ष, साठ वर्ष से अधिक आयु के लोगों को बुजुर्ग समझा जाता है। और इसमें जो क्राइटेरिया तीन वर्ष, यानी कि इसे पंजीकृत होने के लिए कम से कम उनसठ वर्ष के होने चाहिए और जो अधिकतम साठ वर्ष तक के लोग जो है इसमें अपना पंजीकरण करा सकते हैं। इसमें गलत कथन क्या है? इसमें गलत कथन है ये, इसमें दस हजार रुपए की राशि एकमुश्त प्रदान की जाती है। ऑप्शन होगा आपका बी। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका बाईस, निर्माण श्रमिक ई रिक्शा सहायता योजना के तहत महिलाओं को ई रिक्शा ई रिक्शा पर राशि अनुदान का प्रावधान है, कितनी राशि अनुदान का प्रावधान है, ध्यान दीजिएगा। जो निर्माण श्रमिक है उन्हें ई रिक्शा सहायता योजना के अंतर्गत, यानी कि जो आपके बैटरी से चलने वाली जो रिक्शा है उसके अंतर्गत ऑप्शन ए पच्चीस हजार, ऑप्शन बी पचास हजार, ऑप्शन सी पचहत्तर हजार, ऑप्शन डी एक लाख। तो ध्यान दीजिएगा, पहले ये जो राशि है ये थी आपकी पचास हजार, पचास हजार से इसे बढ़ाकर कर दिया गया कितना, एक लाख रुपए। इंपॉर्टेंट है, याद रखना, ई रिक्शा सहायता योजना, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नोनी सुरक्षा योजना के अंतर्गत पंजीकृत पात्र बालिकाओं की निर्धारित आयु कितनी है। देखिए, नोनी सुरक्षा योजना जो आपके श्रमिक क्षेत्र में लगी हुई जो आपकी माताएं हैं, उनके अगर बालिका जन्म लेती है तो बालिका के जन्म लेने पर अगर उसकी आयु, अब देखिए पहले ऑप्शन समझ लीजिए फिर आपको डिटेल बताऊंगा ना, आपका आंसर क्लियर डिक्लेयर हो जाएगा। ऑप्शन ए पंद्रह वर्ष, ऑप्शन बी अठारह वर्ष, ऑप्शन सी बीस वर्ष, ऑप्शन वर्ष ऑप्शन डी इक्कीस वर्ष। देखिए, नोनी सुरक्षा योजना के अंतर्गत जो आपके जो श्रमिक महिलाएं हैं, अगर उनके यहाँ बालिकाओं का जन्म होता है तो उनकी आयु उनकी आयु पहले था आपका अठारह वर्ष, अठारह वर्ष की आयु तक अगर उसका विवाह नहीं हुआ है तो उसे आगे की शिक्षा के लिए एक लाख रुपए की सहायता राशि प्रदान की जाती है, ठीक है। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने भी हाल ही में घोषणा किया है और इसमें तीन साल की वृद्धि की है, यानी कि अब जो है इसकी निर्धारित आयु कितनी हो गई है, इक्कीस वर्ष, ठीक है। तो नोनी सुरक्षा योजना की जो पहले की जो आयु थी वो थी अठारह वर्ष, अभी ये बढ़ाकर कर दी गई है कितना, इक्कीस वर्ष, ठीक। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से प्रदेश के किस आरक्षित वन क्षेत्र, नेशनल पार्क या अभ्यारण्य में आदिवासी समुदाय को वन संसाधन मान्यता पत्र प्रदान किया गया है? Option A Guru Ghasidas national park, option B Indravati national park, option C Kanger Ghati national park और ऑप्शन डी है आपका अचानक मार्ग नेशनल पार्क। देखिए अचानक मार्ग अभ्यारण्य। देखिए आरक्षित वन क्षेत्र बोल रहा है। वन जो है तीन प्रकार के होते हैं, एक होता है आपका आरक्षित, दूसरा होता है संरक्षित और तीसरा होता है आपका अवर्गीकृत, ठीक है। आरक, आरक्षित जो होता है, आरक्षित वन जो कि मानव के हस्तक्षेप के लिए पूर्णतः प्रतिबंधित होता है। संरक्षित वन जिसे जो है लाइसेंस के माध्यम से कुछ व्यक्ति विशेष इसमें हस्तक्षेप कर सकते हैं। अवर्गीकृत जो वन जो होता है ये खुला वन होता है, ये इस पे हस्तक्षेप, इसमें मानव का पूर्णतः हस्तक्षेप होता है, इसमें कोई रोक टोक नहीं होता। तो ये जो आपका आरक्षित जिसमें मानवों का हस्तक्षेप पूर्णतः प्रतिबंधित होता है, उसमें आपका नेशनल पार्क, अभ्यारण्य, बायोस्फीयर रिजर्व सब उसी में आता है, टाइगर रिजर्व। संरक्षित जिसमें जो है साल, सागौन, साजा, बीजा, इमारती लकड़ियों के कटाई के लिए लाइसेंस लेकर के कुछ व्यक्ति विशेष इसमें जाकर के हस्तक्षेप कर सकते हैं। खुला वन यानी कि यहाँ पे जो है जलाऊ लकड़ी जानवरों को चराने के लिए, इसमें कोई जो है सरकार का किसी प्रकार का कोई प्रतिबंध नहीं होता। देखिए अभी तक जो है गवर्नमेंट के द्वारा आदिवासी समुदायों को वन संसाधन मान्यता पत्र दिया जाता था, लेकिन किसका, संरक्षित का। पहली बार आरक्षित वन क्षेत्र में दिया गया है, किसी नेशनल पार्क या अभ्यारण्य में दिया गया है, तो वो कौन सा है पूछ रहा है, तो ध्यान दीजिएगा वो है आपका कांगेर घाटी नेशनल पार्क। कांगेर घाटी नेशनल पार्क का है आपका गुड़िया पदार, ठीक है, एक जगह है जिसका नाम है गुड़िया पदार, गुड़िया पदार जो कि कांगेर घाटी नेशनल पार्क के अंतर्गत एक गोड़ समुदाय का एक गांव है, ठीक है, उन्हें इस कांगेर घाटी नेशनल पार्क के अंतर्गत उन्हें वन संसाधन मान्यता पत्र प्रदान किया गया है। देखिए ध्यान दीजिएगा, नेशनल पार्क क्षेत्र में वन संसाधन मान्यता पत्र प्रदान करने वाला हमारा छत्तीसगढ़ दूसरा है, सेकंड नंबर पर है। इससे पहले मान्यता पत्र जो है सिमलीपाल, उड़ीसा में जो आपका सिमलीपाल है, सिमलीपाल में जो है आपके उड़ीसा के द्वारा ये मान्यता पत्र पहले ही प्रदान कर दिया गया है। इंग्लिश में इसे कहा जाता है कम्युनिटी फॉरेस्ट रिसोर्स राइट। देखिए किसे प्रदान किया गया है, गुड़िया पदार्थ बस्तर में समुदाय है, यहाँ पे गोड़ समुदाय के आपके आदिवासी निवास करते हैं। गुड़िया पदार्थ कांगेर घाटी नेशनल पार्क राष्ट्रीय उद्यान के अंतर्गत इनके 29 घरों का एक छोटा सा गांव है, तो इन्हें जो है वन संसाधन मान्यता पत्र आरक्षित क्षेत्र में प्रदान किया गया है। इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। नेक्स्ट देखिए, छत्तीसगढ़ state power generation company को वर्ष 2021-22 में विद्युत उत्पादन के मामले में कौन सा स्थान प्रदान किया गया? ऑप्शन ए प्रथम, ऑप्शन बी द्वितीय, ऑप्शन सी तृतीय, ऑप्शन डी है चतुर्थ। क्या बोल रहा है विद्युत उत्पादन के मामले में? विद्युत उत्पादन के मामले में इसमें जो है आपका पीएलएफ देखा जाता है, ठीक है, प्लांट लोड फैक्टर देखा जाता है। तो मैं छत्तीसगढ़ को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो देखिए हमारे छत्तीसगढ़ को जो है इसके अंतर्गत चौथा स्थान प्राप्त हुआ है विद्युत उत्पादन के मामले में। देखिए Chhattisgarh state power generation company, ये जो आपका जो रैंकिंग प्रदान किया गया है ये केंद्रीय विद्युत प्राधिकरण विद्युत मंत्रालय के द्वारा प्रदान किया गया है। 2021-22 में विद्युत उत्पादन के मामले में हमारे छत्तीसगढ़ का ये जो पावर जनरेशन कंपनी है ये रहा आपके चौथे स्थान पर। पीएलएफ प्लांट लोड फैक्टर के आधार पर हमारे इसका जो है आपका पीएलएफ रहा 17.40, इतना डिटेल में नहीं जाएगा। देश के टोटल 33 आपके विद्युत गृहों का औसतन कितना था, वो था आपका 58.86, जिसमें हमारे छत्तीसगढ़ का था 70.40। अगर हम 33 विद्युत गृहों की बात करें तो उसमें से जो है श्यामा प्रसाद मुखर्जी ताप विद्युत संयंत्र का 89.22 पीएलएफ अर्जित करके इसने कीर्तिमान स्थापित किया। बस याद रखना कि विद्युत उत्पादन के मामले में हमारा छत्तीसगढ़ कौन से स्थान पर है, चौथे स्थान पर है। नेक्स्ट देखिए, प्रदेश का पहला फीफा, अभी आपको मालूम होगा फीफा वर्ल्ड कप आयोजित हुआ, वही फीफा की बात हो रही है। फीफा जिसका फुल फॉर्म है federation international de football association से मान्यता प्राप्त synthetic synthetic football ground with running track तैयार किया गया है। कहां तैयार किया गया है पूछ रहा है। देखिए पहला ऑप्शन है बहतराई बिलासपुर, दूसरा है नवा रायपुर रायपुर, ऑप्शन सी है भिलाई दुर्ग और ऑप्शन डी है आपका जगदलपुर। गलत कहां होगा? सबसे पहले हम सोचते हैं कि कोई भी अगर ऐसा बड़ा चीज बन रहा है तो वो या तो आपके रायपुर में बनेगा या तो बिलासपुर में बनेगा, और गलती यही होती है, ध्यान दीजिएगा। Football ground with running track, यहां पर जो है ये जो ग्रीन कलर का है ये है आपका फुटबॉल ग्राउंड, और उसके बाहर ये जो रेड कलर का देख रहे हैं ये रनिंग ट्रैक यानी कि दौड़ने के लिए बना हुआ है, ठीक है, दौड़ने के लिए। तो football ground with running track ये बना है आपका इंदिरा इंदिरा प्रियदर्शी परिसर, ठीक है, इंदिरा प्रियदर्शी स्टेडियम जो कि मौजूद है आपके जगदलपुर बस्तर में। इंपॉर्टेंट है, याद रखना है, फीफा से मान्यता प्राप्त है, ठीक। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका एक्रीडेटेड सोशल हेल्थ एक्टिविस्ट, जिसे आशा कार्यकर्ता के नाम से जानते हैं, कार्यक्रम पूरे देश में किस वर्ष लागू हुआ? वर्ष 2002, वर्ष 2003, वर्ष 2004, वर्ष 2005। तो देखिए ये जो आपका आशा कार्यक्रम है, सबसे पहले हमारे छत्तीसगढ़ में पायलट प्रोजेक्ट के तौर पे 2002-2003 में जो है इसे छत्तीसगढ़ मितानिन के नाम से इसे प्रारंभ किया गया था। ठीक है, आ, आज भी ये मौजूद है छत्तीसगढ़ मितानिन आशा कार्यकर्ता, जो कि गर्भवती महिलाओं को जो है आपके हॉस्पिटलों में ले जाने का, आंगनबाड़ी केंद्रों में ले जाने का उनको कार्य करती है। अभी हाल अभी हाल ही में जो है आशा कार्यकर्ता, ध्यान देना, आशा कार्यकर्ता चर्चा में क्यों रहा, क्योंकि जो आपके वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है उनके द्वारा इन्हें ग्लोबल हेल्थ लीडरशिप अवार्ड से इन्हें सम्मानित किया गया है। ठीक है, अभी हाल ही में, यानी कि वर्ष 2022 में। ठीक है, ध्यान दीजिए, वर्ष 2022 में इन्हें सम्मानित किया गया। लेकिन ये जो आशा कार्यक्रम है, ये आशा कार्यक्रम वर्ष 2005 से पूरे भारत भर में लागू है। वर्ष 2002-3 में जो है आपके अजीत जोगी जो, जो हमारे प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री थे, उनके द्वारा ये आशा कार्यक्रम की शुरुआत की गई थी पायलट प्रोजेक्ट के तौर पे। बाद में इसी जो आशा कार्यक्रम जिसे हमारे छत्तीसगढ़ में मितानिन के नाम से जानते थे, बाद में इसी मितानिन के कॉन्सेप्ट को जो है आशा कार्यक्रम के नाम से पूरे के पूरे भारत भर में 2005 में लागू किया गया। ठीक है, तो इसको याद रखना है। नेक्स्ट देखिए, कांस फिल्म फेस्टिवल फ्रांस के गोज टू कांस सेक्शन के लिए चयनित छत्तीसगढ़ी फिल्म कौन सी है? Option A Bhulan Mej, option B Bailadila, option C Baghjan और ऑप्शन डी है लाल खदान। ठीक है, तो यहां गलती कहां करेंगे, क्योंकि लास्ट ईयर जो है सबसे हाईलाइट में था आपका भूलन द मेज, तो भूलन द मेज को लगाने का गलती मत करना। एक्चुअली भूलन द मेज जो है ये 67 नंबर का राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार रीजनल कैटेगरी में जो है इसे राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार प्रदान किया गया। इसका आंसर होगा आपका बैलाडीला। बैलाडीला जो कि बैलाडीला की पहाड़ियों में इसकी शूटिंग की गई है। इसके आपके डायरेक्टर थे शैलेंद्र साहू। इसके डायरेक्टर कौन थे? शैलेंद्र साहू, शैलेंद्र साहू। ठीक है, इनकी जो डायरेक्शन है बनी फिल्म है उसे जो है कांस फिल्म फेस्टिवल फ्रांस के गोज टू कांस सेक्शन के लिए इसे चयनित किया गया है। इसके साथ साथ भारत के और पांच रीजनल फिल्मों को भी शामिल किया गया था, तो इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। ठीक है, लाल खदान को याद रखना, ये हमारे छत्तीसगढ़ में छत्तीसगढ़ी भाषा में बनी पहली वेब सीरीज है। ठीक है, पहली वेब सीरीज है छत्तीसगढ़ में छत्तीसगढ़ी भाषा पे बनी पहली वेब सीरीज कौन सी है? लाल खदान। चयनित कौन सा हुआ है? आपका बैलाडीला। इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। नेक्स्ट देखिए, सड़सठवीं राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार की regional category, regional cinema category में नेशनल अवार्ड से सम्मानित भूलन द मेज फिल्म के निर्देशक कौन है? Option A Sanjeev Bakshi, option B Satish Jain, option C Manoj Verma, option D Abhimanyu Kumar. अब यहां पे भी गलती क्या करेंगे, ध्यान देना। देखिए ये जो आपका जो भूलन द मेज है ये संजीव बख्शी की उपन्यास भूलन कांदा पर आधारित है। किस पर आधारित है? भूलन कांदा, जो कि उपन्यास है। ठीक है, इसमें क्या होता है, एक आपका पौधा होता है जिसके ऊपर पैर रखने से व्यक्ति सब कुछ भूल जाता है। तो उसी तो उसी को लेकर के एक हमारे न्याय सिस्टम के ऊपर कटाक्ष किया गया है इस फिल्म के माध्यम से। तो यहां गलती क्या करेंगे बच्चे, संजीव बख्शी में आंसर लगा सकते हैं। यहां ध्यान देना, यहां पर इसका आंसर होगा मनोज वर्मा। डायरेक्टर पिक्चर के भूलन द मेज के डायरेक्टर कौन है, मनोज वर्मा। अगर उपन्यास बोल रहा है भूलन कांदा, तब संजीव बख्शी। कई कई बार क्या होगा कि भूलन कांदा पूछेगा मनोज वर्मा लगा देंगे, भूलन द मेज पूछेगा संजीव बख्शी लगा देंगे। तो ये गलती करने से बचना, ठीक है। देखिए जो आपका हमने देखा था कांस फिल्म फेस्टिवल वाला, थोड़ा सा आगे पीछे हो गया है, तो ये वो आपकी शॉर्ट फिल्म है बैलाडीला, जो कि बैलाडीला की पहाड़ी में इसकी शूटिंग हुई थी। एक 10 साल के बच्चे रिंकू की इर्द गिर्द ये कहानी घूमती है, ठीक है। इसके साथ साथ जो है आपके असमिया की बागजान, हिंदी छत्तीसगढ़ी बैलाडीला, एक जगह अपनी जो कि हिंदी में बनी हुई है, फॉलोवर जो कि मराठी कन्नड़ हिंदी में बनी है, और शिवम्मा जो कि कन्नड़ में। ये पांच फिल्म जो है आपके सेलेक्ट हुए, जिसमें हमारे छत्तीसगढ़ का बैलाडीला भी सेलेक्ट हुआ था, ठीक है। प्रदेश का एक मंदिर जहां पे एक जहां पे 11000 मीटर लंबी चुनरी चढ़ाकर golden book of world record नाम में जो है नाम दर्ज किया गया। ऑप्शन ए महामाया माता मंदिर, ऑप्शन बी माता मालवी माता मंदिर नारायणपुर, ऑप्शन सी बमलेश्वरी माता मंदिर डोंगरगढ़, ऑप्शन डी दंतेश्वरी माता मंदिर दंतेवाड़ा। अब देखिए इसका आंसर क्या होगा, ध्यान दीजिएगा। यहां पे बोल रहे हैं ग्यारह हजार मीटर, ग्यारह हजार मीटर यानी कि कितना होगा, ग्यारह किलोमीटर लंबी यहां पे चुनरी चढ़ाई गई। इससे पहले जो golden book of world record ये जो था, ये आपके एमपी एमपी के मंदसौर, मंदसौर में जो है आपके महामाया माता मंदिर, सॉरी नर्मदा मैया, नर्मदा मैया मंदिर में जो है ये रिकॉर्ड था, इनके नाम पर ये रिकॉर्ड था, जहां पर 8000 मीटर लंबी चुनरी चढ़ाई गई थी। अब ये रिकॉर्ड तोड़ दिया गया, किसके द्वारा तोड़ा गया है, दंतेश्वरी माता मंदिर में चुनरी चढ़ाकर। यहां पर जो आपके डेनेक्स, ठीक है, डेनेक्स यानी कि दंतेवाड़ा नेक्स्ट, जो कि एक आपके हमारे प्रदेश में ही एक इस ब्रांड से जो है कपड़े की एक टेक्सटाइल कंपनी है, ठीक है, उनके द्वारा 11000 मीटर यानी कि 11 किलोमीटर लंबी यहां पर आपका चुनरी बनाई गई, 11 किलोमीटर लंबी, और उस चुनरी को चढ़ाया गया आपके माता दंतेश्वरी के मंदिर में। तो इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखना है, ठीक। नेक्स्ट देखिए, छत्तीसगढ़ श्रम विभाग के अंतर्गत संचालित मिनी माता महतारी जतन योजना में गर्भवती महिला श्रमिकों को कितनी सहायता राशि प्रदान की जाती है। अब इसको थोड़ा सा ध्यान देना। अब आप में से बहुत लोग तो इसी के लिए कंफ्यूज होंगे कि मिनी माता महतारी जतन योजना क्या है। ये जो मिनी माता महतारी जतन योजना है, ये आपका भगिनी प्रसूति सहायता योजना का परिवर्तित नाम है। पहले भगिनी प्रसूति सहायता के नाम से चल, चलता था, अब इसका नाम परिवर्तित करके रख दिया गया है मिनी माता महतारी जतन योजना। कितनी सहायता राशि प्रदान की जाती है, पांच हजार, दस हजार, बीस हजार या फिर आपका पच्चीस हजार। तो ध्यान दीजिएगा, पहले ये राशि दस हजार थी, इसे बढ़ा करके अब कर दिया गया कितना, बीस हजार। तो भगिनी प्रसूति सहायता योजना के अंतर्गत अब जो है बीस हजार रुपए की राशि प्रदान की जाती है। अब देखिए राज्यसभा के सदस्य, इसमें जो है एक बार थोड़ा सा नजर मार लीजिए। अभी वर्तमान में हमारे प्रदेश में जो है आपकी लोकसभा की ग्यारह और राज्यसभा की पांच सीट है। तो ये पांच सीट पे कौन कौन आपके राज्यसभा के सदस्य है? एक तो आपके सुश्री सरोज पांडे, ठीक है, जो कि भाजपा से है, श्रीमती फूलन देवी नेताम जो कि कांग्रेस से है, कवि तेजपाल सिंह तुलसी जो कि कांग्रेस से है, राजीव शुक्ला, ध्यान दीजिएगा ये ऊपर के तीन जो है ये हमारे छत्तीसगढ़ से ही है, छत्तीसगढ़ के निवासी है, लास्ट के दो जो है ये बाहर से है, ठीक है। राजीव शुक्ला जो कि दिल्ली, क्योंकि आपको मालूम है कि राज्यसभा का चुनाव कैसे होता है, मैं ज्यादा डिटेल नहीं बताऊंगा, आप संविधान पढ़े होंगे, राज्यसभा जिसमें कोई भी उम्मीदवार किसी भी राज्य से राज्यसभा का चुनाव लड़ सकता है, ठीक है। राजीव शुक्ला जो कि दिल्ली से है, कांग्रेस के प्रत्याशी, कांग्रेस कैंडिडेट है, और श्रीमती रंजीता रंजन जो कि बिहार से है। ध्यान दीजिएगा हमारे करंट अफेयर के मैगजीन में यहाँ पे भाजपा लिखा गया है, यहाँ भाजपा नहीं होगा, ये होगी कांग्रेस की, ठीक है। तो चार कांग्रेस और एक आपके बीजेपी से है। नेक्स्ट देखिए, पांचवी विधानसभा के अंतर्गत वर्तमान विधानसभा के उपाध्यक्ष कौन है? Option A Chandan Kashyap, option B Shishupal Sauri Kanker, option C Santram Netam के केशकाल और ऑप्शन डी है आपका मोहन मरकाम। ध्यान दीजिएगा, बात हो रही है पांचवी विधानसभा के कौन उपाध्यक्ष। उपाध्यक्ष इससे पहले थे आपके मनोज मंडावी जी, जिनका हाल ही में निधन हुआ, ठीक है। हार्ट अटैक से जो है मनोज मंडावी जी का निधन हुआ। मनोज मंडावी जी जो कि भानु प्रतापपुर, भानु प्रतापपुर विधानसभा सीट से आपके विधायक थे, ठीक है। इनके भानु प्रतापपुर सीट में उपचुनाव हुआ और मनोज मंडावी जी के जगह बनी आपकी सावित्री मंडावी जी, ठीक। देखिए थोड़ा ध्यान दीजिएगा, यहां पर आपकी जो करंट अफेयर की जो बुक है हमारी, करंट अफेयर के बुक में आपका पेज नंबर, पेज नंबर है आपका थर्टी वन, इकतीस नंबर पेज, इकतीस नंबर पेज, जहां पर विधानसभा उपाध्यक्ष के जगह लिखा हुआ रिक्त, इस रिक्त के जगह में लिख लीजिएगा, ये एक लेटेस्ट अपडेट है, ध्यान दीजिएगा। पांचवी विधानसभा के उपाध्यक्ष है आपके संतराम नेताम जो कि केशकाल से विधायक है। कहां से? केशकाल विधानसभा सीट से ये विधायक है। तो जो रिक्त जो लिखा हुआ है उस रिक्त के जगह लिख लीजिएगा केशकाल। पांचवी विधानसभा के उपाध्यक्ष कौन है? वो है आपके केशकाल, ए, संतराम नेताम केशकाल। बाल मित्र ग्राम पंचायत 2022 से किसे सम्मानित किया गया? ठीक है, आपके 24 अप्रैल 2022 को राष्ट्रीय पंचायत पुरस्कार का वितरण किया गया। हमारे छत्तीसगढ़ को टोटल 12 आपके राष्ट्रीय पंचायत पुरस्कार से सम्मानित किया गया। 12 अलग अलग कैटेगरी में पुरस्कार प्राप्त हुए। उसमें एक कैटेगरी है राष्ट्रीय बाल मित्र पुरस्कार, जिसे इंग्लिश में कई बार क्या करेगा, चाइल्ड, बाल का मतलब चाइल्ड, चाइल्ड फ्रेंडली, फ्रेंडली ग्राम पंचायत 2022 का पुरस्कार किसे सम्मान। ध्यान दीजिएगा, आप बाल मित्र पढ़ते रह जाएंगे, यहां पे चाइल्ड फ्रेंडली लिख करके दे देगा, ठीक है। Option A Bancharoda Raipur, option B Harri Bhata Dhamtari, option C Jewra Durg, option D KJ Daha Kabirdham. Answer क्या होगा फटाफट कमेंट कीजिएगा। देखिए बाल मित्र ग्राम पंचायत पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया आपके बनचरौदा रायपुर को। देखिए हमारे प्रदेश को जो है टोटल बारह टोटल बारह आपके पंचायत अवार्ड से सम्मानित किया गया। अलग अलग कैटेगरी, पंडित दीनदयाल उपाध्याय पंचायत सशक्तिकरण पुरस्कार जिला वर्ग में मिला है आपके कबीरधाम जिला पंचायत को, ब्लॉक वर्ग में मिला है पाटन एवं सूरजपुर को, ग्राम पंचायत वर्ग में मिला है आपका छिपल्ली हर्री भाटा धमतरी।
यहाँ पे देख करके नाम पढ़ लीजिएगा, अगर एक एक नाम पढ़ूंगा तो जबरदस्ती का लेक्चर लंबा बढ़ेगा। देखिए चाइल्ड फ्रेंडली ग्राम पंचायत जो कि बनचरौदा आरंग को मिला है, ठीक है। पंचायत डेवलपमेंट प्लान अवार्ड जो कि जेवरा दुर्ग को मिला है। नानाजी देशमुख राष्ट्रीय गौरव ग्राम पुरस्कार जो कि सरोरा तिल्दा को मिला है। इसके साथ साथ छत्तीसगढ़ को जो है आपका ई पंचायत पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, इसमें जो है सेकंड पुरस्कार मिला है हमारे छत्तीसगढ़ को, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, अप्रैल 2024 में दुनिया की चौथी सबसे ऊंची चोटी माउंट लाउत्से, जिसकी ऊंचाई है 8516 मीटर पर किस पर्वतारोही के द्वारा पर्वतारोहण किया गया? Option A Yashi Jain, option B Ankita Gupta, option C Naina Singh Dhakad, option D है आपका चित्रसेन साहू। ध्यान दीजिएगा, ठीक है, यह है आपकी दुनिया की सबसे चौथी सबसे ऊंची चोटी माउंट लाउत्से, ठीक है, जिसकी ऊंचाई है 8516। इस पर पर्वतारोहण किया गया था आपके नैना सिंह धाकड़ के द्वारा। नैना सिंह धाकड़ जिसने माउंट एवरेस्ट पर भी पर्वतारोहण किया है, ठीक है। देखिए इन्हें जो है अभी हाल ही में लैंड एडवेंचर साहसिक पुरस्कार से भी इन्हें सम्मानित किया गया है। नैना सिंह धाकड़ जिन्होंने आपके माउंट लाउत्से के ऊपर पर्वतारोहण करके यहां पर भगवान श्री राम का भगवा रंग का जो है इन्होंने ध्वज वहां पर झंडा फहरा करके आ, उन्होंने दिखाया था, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका सुमेलित कीजिए। एक साइड जो है आयोग के नाम दिया गया है और दूसरे साइड आयोग के अध्यक्षों के नाम दिया गया है, ठीक है। देखिए विदेशी मुद्रा संरक्षण निवारण आपके एडेसमेटा नक्सली जांच कांड, तीसरा है मदनवाड़ा नक्सली जांच और चौथा है आदिवासी खिलाफ केस वापसी। अब ये है क्या क्या मैं आपको डिटेलिंग बता रहा हूं, तब तक आप फटाफट आंसर कीजिए। विदेशी मुद्रा संरक्षण निवारण यानी कि जो आपके विदेशी मुद्रा जैसे कि डॉलर हो गया, पाउंड हो गया, तो उसके तस्करी पर रोकथाम के लिए जो आपका आयोग बना उसके अध्यक्ष। एडेसमेटा नक्सली हमला जांच, एक्चुअली में ये जो एडेसमेटा नक्सली हमला जांच क्या था कि जो आपके पुलिस सॉरी जो आपके जो आर्मी थे, आर्मी जब जंगल से होकर गुजर रहे थे तो एक स्थान पर उन्हें माओवादी यानी कि नक्सलाइट होने की आ, उन्हें भनक लगी, तो उन्होंने जंगल में अंधेरे में गोलीबारी करी जिससे आठ लोगों की मौत हुई। शुरू में दावा किया गया कि जो आर्मी आर्मी के द्वारा जो है आपके आठ नक्सलाइटों को मौत के घाट उतारा गया, लेकिन बाद में जब जांच हुआ तब पता चला कि वहां पे जो है वहां पे लोकल आदिवासी थे जो कि बीज पंडुम पर्व मना रहे थे और अंधेरे में गलती से आर्मी वालों ने आठ लोगों को मार डाला जिसमें चार नाबालिग थे, ठीक है। ये था आपका एडेसमेटा नक्सली हमला। मदनवाड़ा नक्सली हमला, मदनवाड़ा नक्सली हमला इसमें क्या हुआ था, इसमें टोटल 19 पुलिसकर्मी के साथ साथ जो है आपके विनोद चौबे जो कि एक आपके बड़े पुलिस अधिकारी थे, उनका इसमें जो है आपका आ, उनमें वो जो है आपका विनोद चौबे जी शहीद हुए थे। आदिवासी खिलाफ केस वापसी यानी कि बहुत से छोटे मोटे केस में बहुत से आदिवासी काफी सालों से जेल का सजा आ, काट रहे हैं, लेकिन वो जो है जेल से रिहा हो नहीं पा रहे। तो ऐसे आदिवासी जो कि छोटे मोटे जुर्म में अंदर है लेकिन काफी समय से जेल में बंद है, उन्हें वापस उनका केस वापस लेकर के उन्हें रिहा किया जाएगा। तो देखिए इसको सुमेलित कीजिए बोल रहे हैं, सुमेलित करने की जरूरत नहीं, विदेशी मुद्रा संरक्षण निवारण न्यायमूर्ति अनिल कुमार शुक्ला, एडेसमेटा नक्सली हमला जांच वी के अग्रवाल, मदनवाड़ा नक्सली हमला जांच शंभुनाथ श्रीवास्तव, आदिवासी खिलाफ केस वापसी न्यायमूर्ति ए के पटनायक। ठीक है, याद रख लेना, इससे भी जो है क्वेश्चन आपका पूछा जाता है। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और असत्य कथन चुनिए। एशिया की सबसे बड़ी समुद्री फॉसिल्स हेरिटेज साइट कोरिया जिले में स्थित है। यह क्षेत्र आमा खेरवा इलाके में हसदेव और हसिया नदी के संगम पर विस्तृत है। यह क्षेत्र जो है गोंडवाना सुपर ग्रुप चट्टान श्रेणी का हिस्सा है। वर्ष उन्नीस सौ बयासी में नेशनल जियोलॉजिकल मॉन्यूमेंट में इसे शामिल किया गया है। ठीक है, देखिए अगर समुद्री फॉसिल्स बोल रहा है तब, और अगर समुद्री बहुकोशीय शैवाल बोल रहा है, देखिए पहले इसका आंसर बताता हूं फिर आपको बातें बताऊंगा ना, आंसर आपको पता चल जाएगा। फटाफट इसका कमेंट कीजिएगा। देखिए एशिया की सबसे बड़ी समुद्री फॉसिल्स हेरिटेज साइट जो है ये कोरिया में नहीं, ये कहां पर है? मनेन्द्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर जिले में आ गया, क्योंकि मनेन्द्रगढ़ के अंतर्गत आता है। ठीक है, ये जो आपका इलाका हसदेव और हसिया नदी के संगम पर स्थित है, सही है। गोंडवाना सुपर ग्रुप चट्टान श्रेणी का हिस्सा है, पूरा का पूरा उत्तर छत्तीसगढ़ गोंडवाना शैल समूह का विस्तार है। उन्नीस सौ बयासी में इसे नेशनल जियोलॉजिकल मॉन्यूमेंट में शामिल किया गया, ये भी सही है। यानी कि पहला कथन बस इसका गलत है। देखिए अगर बोलेगा समुद्री जीवाश्म या समुद्री फॉसिल्स के साक्ष्य कहां मिले हैं, तो मनेन्द्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर में। और दूसरा था, हमने लास्ट क्लास में किया था बहुकोशी समुद्री शैवाल के साक्ष्य। ठीक है, समुद्री शैवाल बोलेगा, अगर शैवाल के साक्ष्य बोलेगा तो शैवाल के साक्ष्य कहां से प्राप्त हुए? महासमुंद जिले से प्राप्त हुए। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, देखिए हाँ समुद्री फॉसिल्स अभी तक हमारे भारत के जो है चार जगहों पे समुद्री फॉसिल्स के साक्ष्य मौजूद है। खेमगांव सिक्किम, राजहरा झारखंड, संबासुरी अरुणाचल प्रदेश और दार्जिलिंग आपका पश्चिम बंगाल। अब हमारे छत्तीसगढ़ के आपके marine fossil park Manendragarh one मंडल के अंतर्गत भी इसके साक्ष्य मौजूद है। ये वहां का साइट का फोटो है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है राकेश वर्दा और राजेश कोरम का संबंध किस खेल से? Option A cricket, option B hockey, option C tennis, option D इनमें से कोई नहीं। इन ये भी जो है हमारे प्रदेश के स्टार प्लेयर है, थोड़ा नाम याद रखना। कौन से है जल्दी जल्दी कमेंट कीजिए। देखिए राजेश वर्दा और आपके रा, सॉरी राकेश वर्दा और राजेश कोर्रम, इनका जो संबंध है, इनका संबंध है आपके मल्लखंब से। मल्लखंब, मलखंब जो कि मध्य प्रदेश का राजकीय खेल और हमारे छत्तीसगढ़ के मुख्यतः नारायणपुर, नारायणपुर क्षेत्र में जो है आपकी इसकी एकेडमी भी है। ठीक है, इंपॉर्टेंट है याद रखना, इनमें से कोई नहीं, मलखम खेल के ये खिलाड़ी है। ठीक, यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ये है आपके राजेश, राकेश वर्दा, राजेश कोर्रम। हाल ही में चर्चा में क्यों रहे? राष्ट्रीय मलखम हैंड स्टैंड प्रतिस्पर्धा में इन्होंने जो है एक मिनट छह सेकंड का शानदार प्रदर्शन देकर के आपके इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड में शामिल हुए। राकेश वर्दा को प्रथम स्थान मिला, राजेश कोर्रम को सेकंड स्थान मिला। ठीक है, अच्छा, इसको थोड़ा सा ना वीडियो को रोक करके यहाँ पे कुछ खिलाड़ियों के नाम किस खेल से संबंधित है और कौन से प्रतियोगिता में वो आ, कौन सी मेडल जीते उसको थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा। देखो मैं जा थ्योरेटिकल पोर्शन को स्किप कर रहा हूं, लेकिन ये इंपॉर्टेंट है। पता चला हम ज्ञानेश्वरी यादव को पढ़ रहे हैं, राजेश कोर्राम को पढ़ रहे हैं, लेकिन कुछ बेसिक से क्वेश्चन आ गया जिसे हमने पढ़ा ही नहीं है, ठीक है। तो थोड़ा सा यहाँ पे थोड़ा सा वीडियो को पॉज करके जो है आप बाद में, अभी तो लेक्चर को चलने दीजिए, बाद में जो है इस पोर्शन को थोड़ा सा रोक करके देख लीजिएगा कि कौन से खिलाड़ी किस प्रतिस्पर्धा में शामिल हुए और क्यों चर्चा में रहे, ठीक। नेक्स्ट देखिए, निम्न में से कौन सी एक छत्तीसगढ़ की सबसे प्राचीन धान की प्रजाति है? ऑप्शन ए नगरी दुबराज, ऑप्शन बी जीरा फूल, ऑप्शन सी कोसली नतारी, ऑप्शन डी कुबरी ममहानी, ठीक है। छत्तीसगढ़ की सबसे प्राचीन ज्ञात धान की प्रजाति कौन सी है पूछ रहा है। देखिए इसका जो आपका इस धान की प्रजाति की जो उत्पादन है ये किया जा रहा है आपके नवागढ़ में, नवागढ़ बेमेतरा, ठीक है। नवागढ़ बेमेतरा में जो है इसका अभी वर्तमान में इसका उत्पादन किया जा रहा है, ठीक। तो ये कौन सी प्रजाति है? वो है आपकी कुबरी ममहानी, कुबरी ममहानी नवागढ़ बेमेतरा में वर्तमान में जो है इसका उत्पादन किया जा रहा है। इंपॉर्टेंट है, इसको भी याद रखना है, ठीक। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कौशल्या मातृत्व योजना की शुरुआत 7 मार्च 2022 को रायपुर के बीआईटी ग्राउंड से की गई। इस योजना की घोषणा छत्तीसगढ़ बजट 2021-22 में की गई थी। इस योजना का लाभ प्रथम जीवित जन्म शिशुओं पर महिला महिलाओं यानी कि माता हितग्राहियों को दिया जाएगा। इस योजना के अंतर्गत पांच हजार रुपए की राशि एकमुश्त प्रदान की जाती है। सही उत्तर चुनिए। देखिए फटाफट आप कथन को पढ़िए और इसका आंसर बताइएगा, ठीक है। देखिए कौशल्या मातृत्व योजना की शुरुआत 7 मार्च 2022 को रायपुर के बीआईटी ग्राउंड से हुआ, ये बिल्कुल सही है। अगर आप यहां पर देख रहे होंगे तो यहां लिखा हुआ है अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 2022। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस का आयोजन होता है 8 मार्च को, लेकिन इसे जो है अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के तौर पर उपलक्ष्य में आयोजित करके एक दिन पहले ही इसका उद्घाटन कर दिया गया था 7 मार्च 2022 को, ठीक है। 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस होता है, लेकिन 7 मार्च को ही इसका उद्घाटन कर दिया गया था, यह कथन सही है। इस योजना की घोषणा छत्तीसगढ़ बजट 2022-23 में की गई, गलत है। इसकी घोषणा जो है एक साल पहले बजट 2021-22 में किया गया था। इस योजना का लाभ प्रथम जीवित जन्म शिशुओं पर महिलाओं को, महिला हितग्राहियों को दिया जाएगा, यह कथन गलत है। ये जो है प्रथम जीवित जन्म शिशु नहीं, दूसरी दूसरी बालिका के जन्म होने पर, यानी कि लड़की, सेकंड नंबर की लड़की पैदा, पहले नहीं सेकंड नंबर की लड़की पैदा होने पर, ठीक है, इसके अंतर्गत पांच हजार रुपए की सहायता राशि प्रदान किया जाएगा। सही उत्तर चुनिए बोल रहा है, तो सही उत्तर कौन सा होगा? अ और द जो है आपका सही होगा, ब और स आपका गलत होगा। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। हाल ही में दसवें मैनपाट महोत्सव का आयोजन रोपखार जलाशय सरगुजा में हुआ। इस महोत्सव का आयोजन 11 से 13 मार्च 2022 के मध्य हुआ। मैनपाट महोत्सव की शुरुआत जो है ये कब हुई? 2005 में हुई थी। सही कथन चुनिए। देखिए ध्यान दीजिएगा, फटाफट उसका आंसर जो है नीचे कमेंट में बताइए, फिर मैं बताता हूं। देखिए हाल ही में दसवें मैन पार्ट, इसको थोड़ा ध्यान रखना, दसवें मैन पार्ट, अभी जो हाल ही में जो संस्करण जो आयोजित हुआ कौन से नंबर का था? दसवें नंबर का था। दसवें मैन पार्ट का जो आयोजन है ये रोपखार जलाशय सरगुजा में हुआ, ये कथन सही है। एक चीज याद रखना, रोपखार जलाशय कौन से जिले में है? सरगुजा जिले में है, ये भी पूछ सकता है। इस महोत्सव का आयोजन 11 से 13 मार्च 2022 के मध्य आयोजित हुआ, यह भी कथन सही है। मैन पार्ट महोत्सव का आयोजन 2005 से हो रहा है, यह कथन गलत है। इसका जो आयोजन है ये 2005 से नहीं 2012 से इस मैन पार्ट महोत्सव का आयोजन हो रहा है, ठीक है, 2012 से, तभी तो 10 साल होगा, ठीक है। तो कौन सा कथन सही है? अ और ब आपका सही है, स गलत है, ठीक है। देखिए यह है मैनपाट महोत्सव 2022 का आयोजन, 11, 12, 13 मार्च को इसका आयोजन हुआ रोपखार जलाशय मैनपाट के पास, ठीक। नेक्स्ट देखिए, साल वृक्ष के नीचे आदिवासियों की पारंपरिक हाट बाजार को प्रदर्शित करता हुआ एक प्रतीक चिन्ह है। प्रतीक चिन्ह का मतलब यहां बात हो रही है लोगो, ऐसा लोगो जिसमें एक साल वृक्ष का अंकन है, उस साल वृक्ष के नीचे आदिवासी जो है बैठ करके पारंपरिक हाट बाजार में वो आदिवासी बैठे हुए हैं। किसमें है? पौनी पसारी योजना, मुख्यमंत्री हाट बाजार क्लिनिक, सी मार्ट योजना और ऑप्शन डी है आपका देवगुड़ी संरक्षण योजना, ठीक है। एक तो साल वृक्ष आ रहा है, दूसरा आदिवासियों आपकी बात हो रही है, तो साल वृक्ष और आदिवासी कहीं पूजा पाठ से जोड़ करके देवगुड़ी संरक्षण योजना मत लगा लेना, हाट बाजार देख करके मुख्यमंत्री हाट बाजार क्लिनिक मत लगा लेना। इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा आपका सी मार्ट योजना, ठीक है। सी मार्ट, जैसे कि आज के डेट में शहरों में क्या चलता है, डी मार्ट, जहां पर एक ही छत के नीचे हर प्रकार के सामान मिल जाते हैं, वैसे ही सी मार्ट यानी कि छत्तीसगढ़ मार्ट, जहां पे एक ही छत के नीचे छत्तीसगढ़ में आपके बनने वाले हर प्रकार के प्रोडक्ट आपको अवेलेबल हो जाएंगे। यह है आपका सी मार्ट, जहां पे एक साल वृक्ष है, साल वृक्ष के नीचे आदिवासी बैठे हुए हैं, यहां पर आपकी धान की बालियां बनी हुई है, यह है आपका सी मार्ट का लोगो, ठीक है। एडवेंचर एडवेंचर टूरिज्म डेवलपमेंट पर्यटन विभाग द्वारा जल पर्यटन विकसित करने के लिए प्रदेश के कुल कितने जलाशयों का चयन हुआ है? ऑप्शन ए चार, बी छह, सी आठ, ऑप्शन डी बारह। फटाफट आंसर दीजिए। देखिए जल पर्यटन क्या होता है, अगर आप देखे होंगे गंगरेल डैम, यहां पर जो है आपके कुछ इस प्रकार से बने हुए हसदेव बांगो परियोजना में, ठीक है, यहाँ पे आपका रिसोर्ट बना रहेगा, यहाँ पे कुछ स्पोर्ट्स एक्टिविटी, इस प्रकार का जो आपका सेटअप जो तैयार किया जाएगा ये कहलाएगा आपका जल पर्यटन, ठीक है। ध्यान दीजिएगा प्रदेश के कुल छह आपके जलाशयों का चयन जल पर्यटन के लिए किया गया है, ठीक। देखिए छह जलाशयों का चयन किया गया है हसदेव बांगो जलाशय के तर्ज पर। कौन कौन से? मॉडम सिल्ली, धमतरी, घोंगा जलाशय बिलासपुर, सरोदा बांध, कबीरधाम, कोडार डैम रायपुर, रायपुर नहीं यहाँ महासमुंद आएगा, ठीक है, मलेनिया जो कि आपकी गोरिल्ला पेंड्रा मरवाही, संजय गांधी जलाशय जो कि रतनपुर बिलासपुर में स्थित है। तो टोटल छह जलाशय का जो है आपके जल पर्यटन के रूप में उनका विकास किया जाएगा, ठीक। नेक्स्ट देखिए, परसा ईस्ट कांटा बासन कोल ब्लॉक का विस्तार किस जिले में है? Option A Korba, option B Raigarh, option C Korea, option C Surguja, option D Korea. देखिए ये जो आपका परसा ईस्ट बासन ये क्या है, आप आप आंसर दीजिए, मैं आपको इसका थोड़ा डिटेलिंग बता रहा हूं। कोल यानी कि यहां पे किसका भंडारण है? कोयले का भंडारण है। हाल ही में ये चर्चा में क्यों रहा? ये जो आपका ये जो आपका कोल ब्लॉक है ये आपके हसदेव अरण्य क्षेत्र, ठीक है, हसदेव अरण्य क्षेत्र यानी कि हसदेव जंगल क्षेत्र का हिस्सा है, हसदेव अरण्य क्षेत्र का हिस्सा है। हसदेव अरण्य क्षेत्र जिसे क्या कहा जाता है, इस हसदेव अरण्य क्षेत्र को छत्तीसगढ़ के फेफड़े की संज्ञा दी गई है, ठीक है। जैसे कि अमेज़न के जंगल को जो है दुनिया का फेफड़ा कहा जाता है, वैसे ही आपके हसदेव अरण्य क्षेत्र को छत्तीसगढ़ के फेफड़े की संज्ञा दी गई है। तो ये जो आपका परसा ईस्ट कांटा बासन कोल ब्लॉक है वो इसी हसदेव अरण्य क्षेत्र के अंतर्गत आ रहा है। हाल ही में जो है इस हसदेव अरण्य क्षेत्र का अलॉटमेंट जो है राजस्थान गवर्नमेंट को कर दिया गया है आपके सेंट्रल गवर्नमेंट और छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट के द्वारा, ठीक है। अब इसका विस्तार कहां पर पूछा जाए तो देखिए, अगर यहां पर ऑप्शन में सरगुजा आ रहा है तो सरगुजा लगाना है, सरगुजा के साथ साथ सूरजपुर, सूरजपुर, सरगुजा और सूरजपुर दोनों क्षेत्र में इसका विस्तार है। अगर वन मंडल पूछेगा तो सरगुजा वन मंडल में इसका विस्तार है, सरगुजा वन मंडल के अंतर्गत यह आता है, ठीक है। यह प्रश्न पूछ सकता है कि परसा ईस्ट कांटा बासन क्षेत्र में किस खनिज का भंडारण है, तो कोयले का भंडारण है, ठीक है। देखिए ये जो आपका कोल ब्लॉक है ये सरगुजा वन क्षेत्र के अंतर्गत आता है। राजस्थान में कोयले खनन की अनुमति दी गई है। द्वितीय चरण में 1136 एकड़ क्षेत्र में कोयले का उत्खनन किया जाएगा। और ये जो नई खदान है ये Lemru elephant reserve, Lemru elephant reserve जो है, लेमरू एलिफेंट रिजर्व में भी चार से पांच आपके वन क्षेत्र शामिल किए गए हैं। तो लेमरू एलिफेंट रिजर्व वाला हिस्सा भी जो है आपके इस पारसा ईस्ट कांट बासन वाला जो क्षेत्र है वो लेमरू एलिफेंट रिजर्व के अंतर्गत आ रहा है। इस कारण से बहुत से आदिवासी इस आपके कोल ब्लॉक के आवंटन का विरोध भी कर रहे हैं। इंपॉर्टेंट है, याद रखना। प्रश्न पूछा जाएगा कारसा ईस्ट पारसा ईस्ट बासन जो है यहां पे कौन से खनिज का भंडारण है? कोयले का भंडारण है। नेक्स्ट देखिए, स्वतंत्रता सेनानी शहीद लांगड़ू किस जनजाति से संबंधित है? Option A Pando, option B Munda, option C Nagesia, option D Oraon. फटाफट आंसर दीजिए। देखिए ये जो शहीद लांगड़ू है वर्ष 1912-13 में ताना भगत के आ, आपके विद्रोह से प्रेरित होकर के इन्होंने छत्तीसगढ़ वाले क्षेत्र में अंग्रेजों का विरोध किया, ठीक है, अंग्रेजों का विरोध किया। अंग्रेजों का विरोध किए जाने के कारण अंग्रेजों के द्वारा इसे गिरफ्तार कर लिया गया शहीद लांगड़ू को, और इसे खौलते हुए तेल में जो है इसके इसे डाल दिया गया। खौलते हुए तेल में इसे डाल दिया गया, जिससे तेल में क्या होगा वो पूरा कुल मिलाकर के लास्ट में उसका कंकाल बचा। और उसे जो है उस समय एक अंग्रेजों के शासकीय दफ्तर में उसके हड्डी को रख दिया गया। समय बीतने के साथ साथ वो जो शासकीय दफ्तर है वो आज के डेट में एक गवर्नमेंट स्कूल बन गया और उस गवर्नमेंट स्कूल में आज तक यानी कि वर्ष 2022 तक जो है उनके कंकाल वैसे ही रखे हुए थे। अभी वर्ष 2022 में पूरे रीति रिवाज के साथ उनके कंकाल का अंतिम संस्कार किया गया। ठीक है, तो ये कौन से जनजाति संबंधित है? ये आपके नगेशिया जनजाति से संबंधित है। देखिए शहीद लांगड़ू, ये आपके वहां के गवर्नमेंट स्कूल में अभी 2022 तक उनका कंकाल रखा हुआ था। स्वतंत्रता सेनानी है जो कि सामरी बलरामपुर क्षेत्र से आते हैं। वर्ष 1912-13 में ताना भगत के आंदोलन जो कि झारखंड से प्रेरित था, उसके कारण जो है उन्होंने अपने दोस्त बिगुड़ बनिया और थिथिर उराव के साथ मिलकर के यहाँ पे विद्रोह किया। अंग्रेजों के द्वारा गिरफ्तार करके आपके शहीद लांगड़ू यानी कि लांगड़ू को जो है खौलते हुए तेल में डाल दिया गया। वर्ष उन्नीस सौ बयासी में संत गहिरा गुरु ने इनका प्रतीकात्मक अंतिम संस्कार किया था, लेकिन इसे जो है आपका जलाया दफनाया नहीं गया। अभी हाल ही में जो है इनका रीति रिवाज से अंतिम संस्कार किया गया। मशहूर भारत रत्न स्वर कोकिला लता मंगेशकर ने छत्तीसगढ़ की एकमात्र गाना छूट जाही अंगना दुआरी किस फिल्म के लिए गाया था? Option A Bhakla, option B Banihar, option C Angana, option D Maya के माटी। फटाफट आंसर दीजिए। देखिए लता मंगेशकर जिसे जो है इन्हें जो है पद्म भूषण पुरस्कार सम्मानित किया गया उन्नीस सौ उनहत्तर में, उन्नीस सौ निन्यानवे में पद्म विभूषण और 2001 में पद्म भारत का जो है सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न से इन्हें सम्मानित किया गया। तो कब कब कौन से पुरस्कार से इन्हें सम्मानित किया गया, इंपॉर्टेंट है, इससे प्रश्न पूछा जा सकता है। इनका निधन फरवरी 2022 में हुआ था। ठीक है, 1969 में पद्म भूषण, 1999 में आपका पद्म विभूषण और 2001 में इन्हें भारत रत्न से सम्मानित किया गया। इन्होंने छूट जही अंगना दुआरी यानी कि विदाई का गीत है, विवाह के समय जो विदाई होता है, भकला पिक्चर जो कि 2005 में आया था, भकला पिक्चर में इन्होंने अपने गाने गाए थे। ठीक, नेक्स्ट देखिए, कबीरधाम जिले में तेरस उत्सव की शुरुआत किस वर्ष हुई? उन्नीस सौ पंचानवे, उन्नीस सौ संतानवे, दो हजार और 2003। ठीक है, मेरे हिसाब से आधे से ज्यादा लोग सरेंडर होंगे इसमें। क्यों? क्योंकि इसे वर्ड चेंज हो गया। कौन सा? तेरस महोत्सव। तेरस महोत्सव जो कि आपके होली के तेरहवें दिन मनाया जाता है। ठीक है, होली से तेरह दिन बाद इसे मनाया जाता है, इसे तेरस महोत्सव कहा जाता है। ये तेरस महोत्सव और कुछ नहीं, ये है आपका भोरमदेव महोत्सव। ठीक है, भोरमदेव महोत्सव, भोरमदेव महोत्सव का ही दूसरा नाम है आपका तेरस महोत्सव। तेरस महोत्सव का आयोजन देखिए, ये जो है आपका मुख्यतः भोरमदेव जो है ये बैगा जनजाति का मंदिर माना जाता है, भगवान शिव को समर्पित है, खजुराहो का मंदिर है। ठीक है, हाल ही में यहां पर जो है आपका छब्बीसवां छब्बीसवां भोरमदेव महोत्सव का आयोजन हुआ, जो कि 30 से 31 दो दिवसीय था। 30 से 31 मार्च होली के बाद तेरहवें दिन मनाया गया। इसे जो है जब हमारा छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश का हिस्सा था तब इसे तेरस महोत्सव के रूप में मनाया जाता था। विभाजन के पश्चात इसका नाम रख दिया गया भोरमदेव महोत्सव। आज भी इसे तेरस महोत्सव और भोरमदेव महोत्सव दोनों नाम से जाना जाता है। इसकी शुरुआत हुई थी आपके वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे में। नेक्स्ट देखिए, भोरमदेव महोत्सव 2022 ये है आपका डिटेलिंग। सोलवा इसका संस्करण मनाया गया, तीसवा, तीस इकतीस मार्च को था, उन्नीस सौ पंचानवे में पहली बार उनतीस मार्च उन्नीस सौ पंचानवे को उसका आयोजन हुआ। होली के बाद तेरह और चौदह दो दिन इसका आयोजन होता है। इस महोत्सव का शुभारंभ इस साल जो है बैगा जनजाति के नृत्य से हुआ, ठीक है। ग्यारहवीं सदी सदी में इस मंदिर का निर्माण हुआ था। फणी नागवंशी शासकों के द्वारा इस मंदिर का निर्माण किया गया। गोपाल देव ने इस मंदिर का निर्माण करवाया था, ठीक है। इतना सारे फैक्ट इससे याद रखना है। नेक्स्ट देखिए, वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए छत्तीसगढ़ में मनरेगा मजदूरी दर कितनी निर्धारित की गई थी? ऑप्शन ए 175, ऑप्शन बी एक सौ तिरानवे, ऑप्शन सी 204, ऑप्शन डी 209 प्रतिदिन, ठीक है। मनरेगा मजदूरी जिसमें जो है 100 दिन का सुनिश्चित रोजगार प्रदान किया जाता है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, छत्तीसगढ़ सरकार 50 दिन का अतिरिक्त रोजगार देती है। कितना निर्धारित था? देखिए ऑप्शन डी 104, पहले ये एक सौ तिरानवे था, 11 रुपए की वृद्धि की गई। 1 अप्रैल 2022 से यह लागू है, ठीक है। 1 अप्रैल 2022 से अभी ये 31 मार्च 2023 तक ये लागू रहेगा। ये रेट कौन सा रेट? 204 रुपए प्रतिदिन। नेक्स्ट देखिए, सोमवंशी गोंड समुदाय द्वारा मनाया जाने वाला पर्व राउर तिहार का आयोजन किस माह में किया जाता है? ऑप्शन ए चैत्र माह, ऑप्शन बी माघ माह, ऑप्शन सी आषाढ़ माह, ऑप्शन डी पौष माह। देखिए यहां पर क्या लिखा है, रा उ र, ठीक है, इसे राउत मत पढ़ लेना, राउत नाचा वाला राउत मत पढ़ लेना, राउर लिखा हुआ है। राउर त्योहार जो है, ध्यान दीजिएगा, राउर त्योहार ये गोंड समुदाय के द्वारा मनाया जाता है, जिसमें बूढ़ा देव की पूजा की जाती है। बूढ़ा देव जिसे भगवान शिव माना जाता है, ठीक है, भगवान शिव माना जाता है। इसका आयोजन जो है ये आपका गुड़ियारी, गुड़ियारी महासमुंद, महासमुंद में इसका आयोजन होता है। ये इसका आयोजन चैत्र माह में किया जाता है, ठीक है, चैत्र माह में। तो ये है आपका राउर त्योहार चैत्र माह के शुक्ल पक्ष में एक साल के अंतराल में किया जाता है। गुड़ियारी महासमुंद में इसका आयोजन होता है। गोड़ पोत्र समुदाय के द्वारा चौंतीस गांव, जहां पे आपकी चतुर्भुजी बूढ़ा देव जिसे भगवान शंकर का चतुर्भुज अवतार मान करके उनकी पूजा की जाती है। नेक्स्ट देखिए, 400 वर्ष पुराने कसाड़ मेले का आयोजन किस जिले में होता है? नारायणपुर, दंतेवाड़ा, धमतरी, बस्तर, ठीक है। ये मेला भी मेला भी ज्यादा हाईलाइट में नहीं आया था, लेकिन लास्ट ईयर जो 2022 में एक आर्टिकल आया था, याद रख लेना बस, उतना इंपॉर्टेंट तो नहीं है। कसाड़ मेले का जो आयोजन है ये दंतेवाड़ा में होता है, ठीक है। देखिए दंतेवाड़ा के गीदा के गीदम के जवांगा ग्राम में आपके ढोल नृत्य के साथ जो ढोल नृत्य किया जाता है, गांव के सुख समृद्धि के लिए इस मेले का आयोजन होता है, बस इतना याद रखना, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, राज्य स्तरीय कृषि समृद्ध मेला 2022 का आयोजन आपके 13 से 15 अप्रैल 2022 के मध्य हुआ। और इसका आयोजन कहां हुआ, ध्यान रखना, साइंस कॉलेज मैदान सरकंडा बिलासपुर में। साइंस कॉलेज मैदान रायपुर मत लगा लेना। कोई भी अगर अच्छा बड़ा कोई आपके यहां पे कोई सम्मेलन हो रहा है तो जरूरी नहीं कि वो रायपुर में होगा। राज्य स्तरीय कृषि समृद्धि मेला 2022 पूछ रहा है तो इसका आयोजन सरकंडा बिलासपुर के साइंस कॉलेज मैदान में हुआ। वहीं एग्री कार्निवाल पूछेगा तो उसका आयोजन जो है, एग्री कार्निवाल आपको शायद मैंने बताया नहीं है, करंट अफेयर का मैगजीन में दिया हुआ है। एग्री कार्निवाल का जो आयोजन है वो इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय में आपके रायपुर में हुआ। ये कृषि समृद्धि मेला है, इसका आयोजन कहां पे हुआ? बिलासपुर में हुआ, रायपुर मत लगाना, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, सिक्योरिटी रिलेटेड एक्सपेंडिचर सूची में प्रदेश के कुल कितने नक्सल प्रभावित जिले शामिल है? ऑप्शन ए नौ जिले, ऑप्शन बी ग्यारह, ऑप्शन सी बारह, ऑप्शन डी चौदह। इसमें सीधा सीधा बोल रहा है कि छत्तीसगढ़ में कुल कितने जिले नक्सल प्रभावित है, सिक्योरिटी रिलेटेड एक्सपेंडिचर, यानी कि आप इसे समझ सकते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट की सूची के आधार पर, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। हमारे प्रदेश के कुल चौदह जिले जो है ये नक्सल प्रभावित सूची में शामिल है। चौदह जिले कौन कौन से हैं? सात जिले तो आपके बस्तर संभाग के, ठीक है, आठवां राजनांदगांव, नौवां कबीरधाम, दसवां आपका मुंगेली, ग्यारह धमतरी, बारह गरियाबंद, तेरह आपका महासमुंद और चौदह है आपका बलरामपुर। अब यहां पर तो आपका मोहिला मानपुर अंबागढ़ चौकी बन गया, यहां पर आपका खैरागढ़ छुई खदान गंडई बन गया है, लेकिन फिलहाल जो लास्ट ईयर का डाटा है उसके हिसाब से टोटल आपके चौदह जिले हैं, सात बस्तर संभाग के, राजनांदगांव आठ, कबीरधाम नौ, मुंगेली दस, धमतरी ग्यारह, गरियाबंद बारह, महासमुंद तेरह और आपका बलरामपुर चौदह, ठीक है, इसको याद रखना। इंडियन प्रीमियर लीग आईपीएल 2022 में छत्तीसगढ़ के खिलाड़ी शशांक सिंह ने किस टीम के लिए खेला? Option A Sunrisers Hyderabad, option B Lucknow Super Giant, option C Gujarat Titans, option D Royal Challengers Bangalore. देखिए शशांक सिंह जो है ये पहले भी आपके आईपीएल टीम के लिए खेले, लेकिन लास्ट ईयर ये हाईलाइट में रहे क्योंकि इन्होंने लगातार तीन बॉल पे तीन सिक्स मारे थे, ठीक है। ये जो है आपके सनराइजर्स हैदराबाद के लिए खेल रहे थे। देखिए ये है आपके शशांक सिंह जो कि ऑलराउंडर क्रिकेटर है, 20 लाख रुपए ब्रेस प्राइस में इसे सनराइजर्स हैदराबाद के द्वारा खरीदा गया। हाईलाइट में कब आए? जब उन्होंने 2022 में आपके गुजरात टाइटंस के आपके बॉलर है उनके ओवर में उन्होंने लगातार तीन छक्के मारे और छह गेंदों पे 25 रन की तूफानी पारी खेली। इससे पहले 2018 में ये दिल्ली कैपिटल्स के टीम के हिस्से थे। 2019 में जो है इन्हें राजस्थान रॉयल्स ने खरीदा था। 2022 में ये सनराइजर्स हैदराबाद के लिए खेले हैं, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। चूना पत्थर आकृतियों से बनी दत्ताराम गुफा किस जिले में स्थित है? Option A Kondagaon, option B Kanker, option C Bastar, option D Kabirdham. देखिए ये जो दत्तराम गुफा है ये मौजूद है आपके पंडरिया, पंडरिया कबीरधाम में है। इंपॉर्टेंट है, इसको भी याद रखना है। चूना पत्थरों से बना हुआ है, जैसे कि कुटुमसर की गुफा है वैसे ही। देखिए पंडरिया के जो है आपके कबीरधाम के देवसरा में ये आपका मौजूद है। यहाँ पे चूना पत्थर की अलग अलग आकृतियां, देवी देवताओं की यहाँ पे आकृति बनी हुई है।
गुफा में जो है एक प्राकृतिक यानी कि गुफा के अंदर जाने पर एक छोटा सा जलकुंड है, एक बावड़ी भी मौजूद है। यहां पर ध्यान दीजिएगा, देश का एक लौता ऐसा गुफा है जहां पर पहाड़ में चोटी से नीचे एक गुफा है, ठीक है। ये क्या बोल रहा है, चोटी से जमीन अंदर तक सीधी गुफा है। जनरली गुफा क्या होते हैं आपकी, या तो पहाड़ में सीधे होंगे या तिरछे होंगे, ये सीधा गुफा है, ठीक है, जहां पर अंदर में एक बावड़ी भी मौजूद है। ये आपका है दत्तराम गुफा, कबीरधाम। महासमुंद जिले में स्थित गढ़ फुलझर एक प्रमुख धार्मिक केंद्र है। ऑप्शन ए बौद्ध धर्म, option B Jain, option C Satnam Panth, option D Sikh धर्म। फटाफट आंसर बताइए। ये जो गढ़ फुलझर है, गढ़ फुलझर आपके मौजूद है महासमुंद में, ठीक है, महासमुंद में मौजूद है आपका गढ़ फुलझर। ये सिख धर्म का एक प्रमुख धार्मिक स्थल है। एक्चुअली में जो गुरु नानक देव थे, गुरु नानक देव जी जब अमरकंटक से पुरी की यात्रा कर रहे थे, तब उस समय उस बीच में वो इस गढ़फुलझर वाले क्षेत्र में कुछ टाइम के लिए रुके थे, ठीक है। तो ये सिख धर्म का एक प्रमुख धार्मिक केंद्र है। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से किस स्थान पर रेल इंडस्ट्रियल पार्क स्थापना किया गया है? डब्ल्यू आर एस रायपुर यानी कि wagon repair shop Raipur, Hatkhoj Durg, Robertson Raigarh, Akaltara Akaltarai Bilaspur, ठीक है। अब देखिए, जहां पे आपका रेल आएगा ना, तो वहां पे रायपुर के वेगन रिपेयर शॉप को मारने की गलती करेंगे, लेकिन ध्यान दीजिएगा रेलवे इंडस्ट्रियल पार्क ये स्थापित किया गया है हथखोज दुर्ग में, ठीक है। इसका उद्घाटन किया गया लास्ट साल। रेलवे इंडस्ट्रियल पार्क कहां पर स्थित है? दुर्ग जिले के हथखोज में मौजूद है रेलवे इंडस्ट्रियल पार्क। काफी इंपॉर्टेंट है, ये जो है क्वेश्चन बन सकता है। नेक्स्ट देखिए, पिलखा पहाड़ किस जिले में स्थित है? पिलखा पहाड़ जिसे एक इको टूरिस्ट क्षेत्र के रूप में विकसित किया जाने का प्रावधान किया जा रहा है, सरगुजा, जशपुर, बलरामपुर, मनेन्द्रगढ़, चिरमिरी, भरतपुर। तो जो पिलखा पहाड़ है, पिलखा पहाड़ मौजूद है आपके सरगुजा में, ज्यादा इसमें कुछ जानने का फैक्टर नहीं है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका माडिन नदी किस जिले, माडिन नदी निम्न में से किस एक की सहायक नदी है? एक है शबरी नदी, दूसरा है इंद्रावती, तीसरा कोटरी, चौथा है हाफ नदी। फटाफट आंसर बताइए। नया नदी का नाम है, लास्ट ईयर जो है ये भी हाईलाइट में रहा। देखिए, जो माडिन नदी है, माडिन नदी इंद्रावती की एक सहायक नदी है जो कि नारायणपुर जिले में प्रवाहित होती है, ठीक है। नारायणपुर जिले में प्रवाहित होने वाली माडिन नदी जो कि इंद्रावती की एक सहायक नदी है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है प्रदेश का पहला किसान स्कूल किस जिले में खोला गया है? Janjgir Champa, B Raigarh, C Bilaspur, D है आपका सरगुजा। देखिए ये खोला गया है, आप पहले फटाफट आंसर दे दीजिए। देखिए प्रदेश का जो पहला आपका जो किसान स्कूल है, यहाँ पे एडमिशन लेने के लिए कोई भी योग्यता नहीं है, कोई भी डिग्री या कोई भी आपके मेरिट वेरिट का कोई सर्टिफिकेट नहीं चाहिए। कोई भी व्यक्ति जाकर के यहाँ पर इस किसान स्कूल में शामिल होकर के किसी कृषि पद्धति के बारे में सीख सकता है, जान सकता है। ये खोला गया है आपके बहेराडीह में, ठीक है, जांजगीर चांपा के बहेराडीह, बहेरा डीह जांजगीर चांपा में इसे खोला गया है, प्रदेश का पहला किसान स्कूल। ठीक, नेक्स्ट देखिए, प्रदेश का पहला मिलेट कैफे किस जिले में खोला गया है? कोंडागांव, कांकेर, बस्तर, रायगढ़। ठीक है, मिलेट कैफे, मिलेट्स का मतलब क्या होता है? मिलेट्स का मतलब होता है मो, मोटे अनाज, यानी कि कोदो, कुटकी, रागी। ठीक है, कोदो, कुटकी, रागी, मक्का, ये सभी के सभी मोटे अनाज के अंतर्गत आते हैं। तो मोटे अनाज से बनने वाले प्रोडक्ट, यानी कि जैसे कि आपका हलवा हो गया, आपका पिज्जा हो गया, पास्ता हो गया, जो भी प्रोडक्ट बनेंगे वो सब मोटे अनाज से बनेंगे। तो ये आपका खोला गया प्रदेश का पहला मिलेट कैफे, ये खोला गया है आपके रायगढ़ में। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है गोल्डन आइलैंड सर्किट किस जिले में प्रस्तावित है? सिंगल वन लाइनर है, फटाफट बताते जा रहा हूँ। कोरबा, सरगुजा, मनेन्द्रगढ़, चिरमिरी, भरतपुर और आपका खैरागढ़, छुईखदान, गंडई। तो देखिए गोल्डन आइलैंड सर्किट जो है ये 20 द्वीपों का समूह है। ठीक है, 20 टापुओं का समूह है, द्वीप द्वीप नहीं बोलना चाहिए, ये जो है आपका 20 टापुओं, 20 टापुओं का समूह है। इन 20 टापुओं में सबसे मेन है आपका सतरेंगा, बुका, ठीक है, टिहरी सराई, ये कुछ आपके मेन आइलैंड है। इनको लेकर के एक सर्किट बनाया जा रहा है जिसे कहा जा रहा है golden island circuit. Golden island circuit जिसमें मेन है आपका टिहरी सराई, ठीक है, टिहरी सराई इसमें मेन है। इसके अलावा बुका आइलैंड ये मौजूद है आपके कोरबा। कोरबा में जो आपके हसदेव बांगो, हसदेव बांगो जो जल क्षेत्र है, हसदेव बांगो के कैचमेंट एरिया में बनाया जा रहा है आपका गोल्डन आइलैंड सर्किट। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका छत्तीसगढ़ राज्य लघु वनोपज संघ द्वारा चालू वित्तीय वर्ष में इस संभाग में आ, किस संभाग में, यहां पे किस होगा, ठीक है, किस संभाग में रैली कोसा की खरीदी समर्थन मूल्य पर की जा रही है? Option A Bastar, option B Bilaspur संभाग, ऑप्शन सी सरगुजा संभाग, ऑप्शन डी दुर्ग संभाग। फटाफट बताइए। <coughs> देखिए हमारे छत्तीसगढ़ सरकार के द्वारा जो है आपका लास्ट ईयर के बजट में कोकुन मिशन की घोषणा की गई थी, सॉरी रेशम मिशन, मुख्यमंत्री रेशम मिशन की घोषणा की गई थी। ठीक है, मुख्यमंत्री रेशम मिशन की घोषणा की गई थी। इस रेशम मिशन के अंतर्गत आपके नानगुर, ठीक है, नानगुर गांव, जो कि ये जो आपका नानगुर गांव है ये मौजूद है आपके बस्तर में। इस नानगुर गांव में जो है आपका कोकुन बैंक, ठीक है, कोकुन बैंक खोले जाने की भी घोषणा की गई है। ध्यान दीजिएगा, प्रदेश सरकार के द्वारा बस्तर, केवल बस्तर संभाग में जो है रैली कोशा की खरीदी समर्थन मूल्य पर की जाने की घोषणा की गई है। इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, पांगन नदी किस जिले में प्रवाहित होती है? Option A Balrampur, option B Jashpur, option C sir Surajpur, option D Korea. ठीक है, ज्यादा कोई फैक्ट नहीं है, एक आर्टिकल आया था, नया नदी का नाम है इसलिए बता रहा हूं, ये आपके बलरामपुर जिले में प्रवाहित होती है। नेक्स्ट, पक्षी जागरूकता एवं प्रशिक्षण केंद्र किस जिले में प्रस्तावित है? Option A Bastar, option B Bemetara, option C Kabirdham, option D Bijapur. ठीक है, फटाफट आंसर बताइए। देखिए, पक्षी जागरूकता एवं प्रशिक्षण केंद्र ये आपका हमारे प्रदेश का जो पहला पक्षी महोत्सव का आयोजन हुआ था, गिधवा परसदा पक्षी महोत्सव, ये आयोजित हुआ था आपके बेमेतरा में। ठीक है, आपके गिधवा गिधवा परसदा, ठीक है, याद है गिधवा पक्षी महोत्सव बेमेतरा में आयोजित हुआ था, वहीं पर आपका पक्षी जागरूकता एवं प्रशिक्षण केंद्र स्थापित किया जा रहा है। नेक्स्ट देखिए, बांकी नदी का उद्गम किस जिले से होता है? Option A Jashpur, option B Balrampur, option C Surguja, option D Sakti. Banki नदी, ध्यान दीजिएगा, बांकी नदी जो है ये जशपुर जिले के सिटोंगा, जशपुर जिले के सिटोंगा, सिटोंगा से इसका उद्गम होता है। हाल ही में चर्चा में रहा, अतिक्रमण के कारण क्या हुआ, इस नदी का आकार जो है काफी छोटा हो गया, इसकी चौड़ाई काफी छोटी हो गई। आपकी जिला प्रशासन के सहयोग से जो है इसका पुनः पुनः इसकी चौड़ाई जो है वापस लाई गई है। सिटोंगा से इसका उद्गम होता है, इसे बस्तर की जीवनदायिनी नदी कहा जाता है बांकी नदी को। आलू एवं टाउ फूड प्रोसेसिंग यूनिट कहां प्रस्तावित है? Option A Kusmi Balrampur, option B Makdi Kondagaon, option C Charama Kanker, option D Bagaud Dhamtari. ठीक है, कहां प्रस्तावित है? ध्यान दीजिएगा, कुसमी बलरामपुर में। ठीक, नेक्स्ट देखिए, देखिए नेक्स्ट है फेरो स्क्रिप्ट निगम लिमिटेड किस जिले में स्थित है? Option A Raigarh, option B Bilaspur, option C Korba, option D इनमें से कोई नहीं। देखिए जो फेरो स्क्रिप्ट लिमिटेड है ये केवल हमारे छत्तीसगढ़ में ही नहीं, ये वहां उन सभी राज्यों के उन सभी स्थानों पर स्थित है जहां पर आपके steel authority of India SAIL का जो है आपका वहां पे यूनिट है। जैसे कि हमारा सेल का यूनिट कहां पर है, ये मौजूद है आपके भिलाई में। भिलाई कहां पर है? दुर्ग जिले में स्थित है भिलाई, यानी कि बीएसपी भिलाई स्टील प्लांट से जो आपके स्टील निकलने के बाद जो भी आपके स्क्रैप यानी कि जो भी आपके बेकार के जो लोहे के सामान बचे रहते हैं उसको यूज किया जाता है, स्क्रैप को यूज यूज किया जाता है फेरो स्क्रैप निगम लिमिटेड। ठीक है, तो ये कहां पर है? इनमें से कोई नहीं। कहां पर होगा? ये होगा आपके दुर्ग भिलाई स्टील प्लांट। केवल छत्तीसगढ़ के दुर्ग में ही नहीं, ऐसे सभी जगह जहां पर आपका आ, सेल के यूनिट है, ठीक है, उन सभी स्थानों पर आपका फेरो स्क्रैप निगम लिमिटेड का एक प्लांट होगा। हाल ही में चर्चा में ये इसलिए रहा क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट जो है इसका प्राइवेटाइजेशन करने का प्रयास कर रही है। नेक्स्ट देखिए, केंद्र सरकार की योजना मिशन अमृत सरोवर के अंतर्गत प्रदेश के प्रत्येक जिले में कुल कितने अमृत सरोवर का निर्माण किया जाएगा? अमृत सरोवर का मतलब है छोटे छोटे तालाबों का निर्माण। ठीक है, option A 25, option B 50, option C 75, option D 100। तो ध्यान दीजिएगा, ये जो आपका आ, मिशन अमृत है, मिशन अमृत सरोवर, ये भी आपके आ, अमृत महोत्सव का ही हिस्सा है। ठीक है, अभी हम आजादी का पचहत्तरवां महोत्सव मना रहे हैं, पचहत्तरवां वर्षगांठ मना रहे हैं, तो प्रदेश के हर एक जिले में कम से कम 75 अमृत सरोवर का निर्माण किया जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, देश का सबसे पुराना प्राकृतिक रॉक कट गोदीबाड़ा के साक्ष्य किस नदी के तट पर प्राप्त हुए हैं? Option A Hasdeo, option B Mahanadi, option C Pairi, option D आपके इंद्रावती। ये इमेज देख करके आप में से बहुत से लोग ये पहचान गए होंगे। ठीक है, प्रदेश का सबसे पुराना आपका रॉक कट, रॉक कट बोला जा रहा है, रॉक कट सबसे पुराना प्राकृतिक। हाल ही में जो है आपके हमारे छत्तीसगढ़ सरकार के द्वारा जो पुरातात्विक विद है उनके द्वारा ये दावा किया जा रहा है कि हमारे छत्तीसगढ़ में जो पैरी नदी, पैरी नदी के तट पर ये जो आपका रॉक कट जो गोदीबाड़ा है, गोदीबाड़ा का मतलब क्या होता है? गोदीबाड़ा का मतलब होता है आपका बंदरगाह, ठीक है, बंदरगाह के साक्ष्य है। ये जो आपका देश का सबसे पुराना रॉक कट प्राकृतिक बंदरगाह है, ठीक है, ये मौजूद है आपके सिरकट्टी आश्रम, ऐसा आश्रम जहां पे बहुत सी प्रतिमाएं प्राप्त हुई है और जितनी प्रतिमाएं प्राप्त हुई है उसके सिर है ही नहीं, तो उस आश्रम का नाम ही पड़ गया आपका सिरकट्टी आश्रम। सिरकट्टी आश्रम जो कि गरियाबंद जिले में है, सिरकट्टी आश्रम के पीछे ये आपके गोदीबाड़ा के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। ऐसा कहा जाता है कि पैरी नदी, पैरी नदी किसकी सहायक नदी है? महानदी। तो पैरी नदी से होते हुए महानदी और महानदी से होते हुए बंगाल की खाड़ी के मार्ग से होते हुए छत्तीसगढ़ के लोग दूसरे देशों के साथ व्यापार किया करते थे, ठीक है। अप्रैल 2022 में देश की पहली पब्लिक हेल्थ यूनिट हमर लैब का स्थापना कहां किया गया? गोधनपुर, अंबिकापुर, पाटन दुर्ग, चचिया, कोरबा और पेंड्रा रोड, गोलेला, पेंड्रा मरवाही। ध्यान दीजिएगा यहां पे अधिकतर लोग जो है इसमें आंसर क्या लेंगे, गोधनपुर अंबिकापुर, जो कि गलत है। गोधनपुर अंबिकापुर में क्या खोला गया है? यहां पर खोला गया है हमारे प्रदेश का पहला हमर क्लिनिक। क्या खोला गया है? प्रदेश का पहला हमर क्लिनिक। यहां बात हो रही है हमर लैब की। तो हमर लैब कहां खोला गया? पाटन दुर्ग में, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। पाटन दुर्ग में ये क्या है? देश की पहली ब्लॉक पब्लिक हेल्थ यूनिट, ठीक है, ये है आपका हमर lab, block public health unit कहां पर है? पाटन में है। यहां पर 25 प्रकार के जो है अलग अलग प्रकार के यहां पे टेस्ट किए जाएंगे, टेस्टिंग लैब है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, तृतीय राष्ट्रीय जल पुरस्कार के अंतर्गत जल संरक्षण एवं प्रबंधन के क्षेत्र में उत्कृष्ट प्रयासों के लिए पूर्वी क्षेत्र श्रेणी में सर्वश्रेष्ठ ग्राम पंचायत का द्वितीय पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? छिंदिया, सूरजपुर, मेंढरा खुर्द, सरगुजा, डुमरिया, कोरिया, कुनकुरी, जशपुर। तो किसे प्रदान किया गया? देखिए ये प्रदान किया गया है तृतीय राष्ट्रीय जल पुरस्कार की श्रेणी में सर्वश्रेष्ठ ग्राम पंचायत का द्वितीय पुरस्कार प्रदान किया गया है आपके छिंदिया सूरजपुर को, ठीक है, ये यहां पे लिखा हुआ है। देखिए पूर्वी क्षेत्र की श्रेणी में छिंदिया ग्राम पंचायत सूरजपुर को जो है द्वितीय पुरस्कार प्रदान किया गया। नेक्स्ट देखिए, महा महान टू कोल माइंस किस जिले में स्थित है? देखिए जो महान टू कोल माइंस है किसका माइंस है? कोयले का माइंस है। Option A Surguja, option B Balrampur, option C Surajpur और ऑप्शन डी है जसपुर। तो यह कहां पर स्थित है? ये मौजूद है आपके बलरामपुर में, महान टू कोल माइंस, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, प्रदेश का सबसे बड़ा गौठान किस जिले में स्थित है? Option A Kabirdham, option B Rajnandgaon, option C Dhamtari, option D है आपका बलौदा बाजार। तो ध्यान दीजिएगा, प्रदेश का सबसे बड़ा गौठान जिसका नाम क्या है? इसका नाम है आपका वृंदावन। क्या नाम है? वृंदावन। वृंदावन गौठान जो कि मौजूद है आपके राजनांदगांव में, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है प्रसिद्ध पर्यटन स्थल गोल्डन आइलैंड टिहरी सराय किस जिले में स्थित है? इसको हम पढ़ चुके हैं ऑलरेडी, ठीक है, कोरबा जिला, जहां पे आपके गोल्डन आइलैंड सर्किट का विकास किया जा रहा है। राज्य शासन की महत्वाकांक्षी योजना राजीव गांधी ग्रामीण भूमिहीन कृषि मजदूर न्याय योजना और राजीव युवा मितान योजना, मितान क्लब योजना की शुरू का शुभारंभ कब किया गया? एक फरवरी 2022, तीन फरवरी 2022, पांच फरवरी 2022, सात फरवरी 2022। देखिए ये क्या हुआ था कि पहले ही इस ये योजना हमारे प्रदेश में एक साल पहले यानी कि 2021 से ही लागू था, लेकिन जबरदस्ती का मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा, देखिए इससे ऑफेंड मत होइएगा, ठीक है, आपके राहुल गांधी जी को बुला करके तीन फरवरी 2022 को पुनः इसकी शुरुआत की गई, ठीक है, पहले से ही लागू था लेकिन फिर से बुला करके मुख्य अतिथि के रूप में बुला करके राहुल गांधी जी को बुला करके जो है इसका पुनः शुरुआत किया गया तीन फरवरी 2022 को, और इसे ऑफिशियल डेट भी डिसाइड किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, दिल्ली के इंडिया गेट में स्थित अमर ज्योति के तर्ज पर शहीदों के सम्मान में किस स्थान पर छत्तीसगढ़ अमर जवान ज्योति प्रज्वलित की जाएगी, इसका निर्माण किस स्थान पर किया जाएगा? ठीक है, जो दिल्ली में जो आपका अमर जवान ज्योति था, ठीक है, उसके तर्ज पर हमारे छत्तीसगढ़ किस स्थान पर इसका निर्माण किया जा रहा है? आपकी चौथी वाहिनी छत्तीसगढ़ सशस्त्र सुरक्षा बल बटालियन माना, माना यानी कि रायपुर, रायपुर में जो है इसका उद्घाटन किया जा रहा है, ठीक है। ऑप्शन पढ़ लीजिए, आपको फटाफट मैं आंसर बताते हुए चल रहा हूं। नेक्स्ट देखिए, राज्य शासन द्वारा वित्त वर्ष 2022-23 में, ठीक है, देखिए इसका जो है ज्यादा मैं डिटेलिंग नहीं कर रहा हूं क्योंकि क्या हुआ ये कुल मिला के राजनीति है, ठीक है। इसमें जो है अमर जवान ज्योति के तर्ज पर आप भली भांति परिचित होंगे, जो इंडिया गेट में जो अमर जवान ज्योति जो जल रहा था उसे उसका विलय कर दिया गया था, ठीक है। तो उसका विलय किए जाने का जो है केंद्र में आपके बीजेपी गवर्नमेंट है, छत्तीसगढ़ में कांग्रेस की सरकार है, इसका विरोध किया गया और उसी के तर्ज पर जो है आपके रायपुर के माना बटालियन की चौथी वाहिनी छत्तीसगढ़ सशस्त्र सुरक्षा बल बटालियन जो कि माना में स्थित है, वहां पर उसी का प्रतिरूप बनाया जा रहा है, ठीक है, अभी बना नहीं है, बनाया जा रहा है, ठीक है। जहां डिटेलिंग का जरूरत होगा वहां मैं बिल्कुल डिटेलिंग करूंगा। देखिए, राज्य सरकार द्वारा वित्तीय वर्ष 2022-23 में कितने जिलों में मार्च 2022 से राशन कार्ड धारी परिवारों को फोर्टिफाइड चावल वितरित किया जाएगा? ऑप्शन ए तीन जिले, ऑप्शन बी सात जिले, ऑप्शन बी नौ जिले, ऑप्शन बी ऑप्शन डी बारह जिले। देखिए फोर्टिफाइड चावल क्या होता है? फोर्टिफाइड चावल जिसमें जो है जो पोषक युक्त होता है। हमारे प्रदेश में कुपोषण और एनीमिया, बच्चों में कुपोषण और महिलाओं में एनीमिया का जो है ये, ये एक मुख्य आपके कुपोषण है, ठीक है।
ये तो महिलाओं और बच्चों को पोषित आहार, पोषित चावल जो है देने के लिए फोर्टिफाइड चावल वितरित किया जाएगा। ये फोर्टिफाइड चावल जो है ये 12 जिलों में वितरित किया जाएगा। कितने जिलों में? 12 जिलों में। मार्च 2022 से इस, इसकी शुरुआत हुई है। पोषण युक्त चावल, ऐसे चावल जिसमें iron, zinc, folic acid, vitamin A, vitamin B one, vitamin B twelve जैसे पोषक पदार्थ होंगे। छत्तीसगढ़ राज्य में कुपोषण और एनीमिया जैसे समस्याओं पर नियंत्रण के लिए ये आपका फोर्टिफाइड चावल वितरण योजना शुरुआत किया गया है आपके मार्च 2022 से। बारह जिले कौन कौन से होंगे? दस आपके आकांक्षी जिले। दस आकांक्षी जिले कौन से? सात जिले बस्तर संभाग के, ठीक है, बस्तर संभाग के सात जिले कौन कौन से? कांकेर, कोंडागांव, बस्तर, नारायणपुर, बीजापुर, सुकमा, दंतेवाड़ा, ठीक है, सात जिले। कोरबा आठ, राजनांदगांव नौ, आपका महासमुंद दस और दो हाई बर्डन जिले कबीरधाम और आपका रायगढ़। तो टोटल बारह जिलों में जो है इस योजना का विस्तार है। नेक्स्ट देखिए, प्रसिद्ध गायक एवं संगीतकार बप्पी लहरी जी के द्वारा प्रदेश के किस एक छत्तीसगढ़ी फिल्म में संगीत दिया गया? मोही डारे, बंधना, तुलसी चौरा, संगवारी। बप्पी लहरी जी जिनका भी लास्ट ईयर जो है 16 फरवरी 2022 को इनका निधन हुआ, इनके द्वारा प्रदेश के एक आ, फिल्म संगवारी, इसमें जो है गाना यानी कि संगीत दिया गया था। कौन सा गीत था, कौन सा क्या था, ज्यादा डिटेल नहीं पता, लेकिन संगवारी मूवी में इन्होंने संगीत दिया था। पंद्रहवीं शताब्दी के प्राचीन स्मारक बहादुर कलारिन की माची किस जिले में स्थित है? Option A Dhamtari, option B Balod, option C Kawardha, option D Gariaband. आपका, आपको जो है बहुत से लोगों को आंसर पता होगा क्योंकि बहुत बार रिपीट हुआ है, ठीक है। प्रदेश सरकार के द्वारा जो आपकी कलारिन जो है, ठीक है, बहादुर कलारिन के नाम पर राज्य अलंकरण पुरस्कार दिए जाने की घोषणा की गई है, ठीक है, राज्य अलंकरण पुरस्कार दिए जाने की घोषणा की गई है। ये मौजूद है बालोद में, ठीक है, बालोद के चिरचारी में मौजूद है आपका बहादुर कलारिन की माची। स्टोरी क्या है मैं लेक्चर के दौरान बता चुका हूं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, हाल ही में चर्चा में रहा मांदरकोटा गुफा किस जिले में स्थित है? देखिए मांदरकोटा गुफा, option A Raigarh, option B Surguja, option C Kanker, option D है आपका बस्तर। फटाफट आंसर बताइए। <coughs> देखिए जो मांदरकोटा गुफा है ये आपका एक प्राकृतिक गुफा है जो कि आपके नेगानार, नेगानार बस्तर में स्थित है। कहां पर स्थित है? नेगानार बस्तर, ठीक है, नेगानार बस्तर। ये जो आपका ये गुफा है, ऐसा नहीं कि अभी खोजा गया है, ये गुफा पहले से ही मौजूद था, लेकिन हाल फिलहाल में सोशल मीडिया में इसकी तस्वीरें काफी शेयर हुई, ठीक है, जिस कारण से ये जो है पुनः हाईलाइट में आया। देव बलौदा महोत्सव का आयोजन किस दिन किया जाता है? माघ पूर्णिमा के दिन, महाशिवरात्रि के दिन, जानकी जयंती के दिन और फागुन अमावस्या के दिन, ठीक है। देखिए देव बलौदा, देव बलौदा जो है यहाँ पर आपका नागर मंडपाकार शैली में यहाँ पर आपके कलचुरी कालीन, ठीक, कलचुरी, कलचुरी कालीन यहाँ पर मौजूद है मंदिर। ऐसा मंदिर जिसके ऊपर क्या है, गुंबद ही नहीं है, जिसके ऊपर क्या है, शिखर ही मौजूद नहीं है। तो ये आपके इस मंदिर में भगवान शिव को समर्पित है। तो कब आपका मेले का आयोजन होगा? यहां पर जो है आपके महोत्सव का आयोजन होगा महाशिवरात्रि के दिन। इंपॉर्टेंट है, याद रख लेना, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका प्रदेश की एकलौती त्रिमुखी सूर्य प्रतिमा कहाँ स्थित है? बकावंड, बस्तर, बारसूर, दंतेवाड़ा, अकलतरा, जांजगीर चांपा, ऑप्शन डी भैरमगढ़, बीजापुर। ठीक है, सूर्य की प्रतिमा है, कैसा बताया गया, कैसा अनुमान लगा कि ये सूर्य जी की प्रतिमा है? यहाँ पर जो है सात घोड़ों का यहाँ पर यहाँ पर जो है मूर्ति में उकेरा हुआ है, सात घोड़ा। तो जो घोड़े की सवारी आपके सूर्यदेव की होती है, तो सूर्यदेव की जो प्रतिमा है ये आपके बारसूर दंतेवाड़ा में स्थित है। ठीक है, खुले आसमान में एक पेड़ के नीचे सूर्य की प्रतिमा मौजूद है, इसके संरक्षण का प्रयास किया जा रहा है। 2020-21 में कोयले के उत्पादन में शीर्ष राज्य कौन सा रहा? Option A Chhattisgarh, option B Jharkhand, option C Orissa, option D Madhya Pradesh. ये इकोनॉमिक सर्वे का टॉपिक था और इकोनॉमिक सर्वे और करंट अफेयर दोनों का टॉपिक है। ठीक है, छत्तीसगढ़ में कोयले की उत्खनन करने वाली कंपनी कौन है? S E C L, South Eastern Coalfield Limited. मुख्यालय कहाँ है? मुख्यालय है आपके बिलासपुर में, बिलासपुर में मुख्यालय है। और छत्तीसगढ़ी जो है 2020-21 में शीर्ष स्थान पर रहा कोयले के उत्पादन की श्रेणी में। रैनखोल पर्यटन स्थल किस जिले में स्थित है? Option A Bastar, option B Korba, option C Janjgir Champa, option D Sakti. अगर आपने सक्ती जिले का मैप देखा होगा तो वहां पर मौजूद है, वहां पे मैंने शो भी किया हुआ है आपके सक्ती, सक्ती में मौजूद है रैनखोल गुफा। रैनखोल एक पर्यटन स्थल है, रैनखोल एक गुफा भी है, रामायणकालीन गुफा इसे माना जाता है। नेक्स्ट देखिए, कोकरेंग नृत्य किस जनजाति से संबंधित है? कोकरेंग नृत्य मुड़िया जनजाति, दोरला जनजाति, हलवा जनजाति, भुंजा जनजाति। कोकरेंग नृत्य जो कि विलुप्त होने के कगार पर है, हाल फिलहाल में काफी चर्चा में रहा। ये जो नृत्य है ये मुड़िया जनजाति के द्वारा किया जाने वाला एक नृत्य है। नेक्स्ट देखिए, प्रदेश के सुप्रसिद्ध कलाकार प्रमोद साहू का संबंध किससे है? रजवार चित्रकारी, मठपराई शिल्प, रंगोली आर्टिस्ट और हास्य कलाकार। देखिए ये है आपके प्रमोद साहू। प्रमोद साहू जो कि हमारे प्रदेश के एक प्रसिद्ध क्या है, रंगोली आर्टिस्ट है। इन्होंने बहुत से प्रतियोगिताएं भी जीती हुई है और ये इस प्रकार के आपके रंगोली बनाते हैं कि जिसे देख करके लगेगा आपको कि ये एक प्रकार का पेंटिंग है। साक्षात अगर किसी बुजुर्ग व्यक्ति का भी अगर वो रंगोली बनाएंगे, देखिए पेंटिंग में पेंट ब्रश और पेंट के द्वारा बनाना काफी आसान है as compare to rangoli. Rangoli में जो है आपका काफी बारीकी, यानी कि अगर एक बुजुर्ग इंसान के चेहरे की झुर्रियां तक ये उकेर के बनाते हैं, इतने प्रसिद्ध, इतने महीन कलाकार है आपके प्रमोद साहू। तो प्रमोद साहू जी का संबंध किससे है? आपके रंगोली आर्टिस्ट से। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। यहाँ आपका पूरा साल भर के करंट अफेयर के क्वेश्चन का प्रैक्टिस होता है। एंड किसी प्रकार का डाउट हो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। काफ़ी लंबा वीडियो है, काफ़ी मेहनत लगता है, थोड़ा सा समय निकाल करके वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। ठीक है, चलिए।